हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी को स्वागत है आप सबका अपना परिवार प्रतिज्ञा परिवार पर। सो गाइस, Lucentgk का सीरीज में आपका welcome है और सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और सभी मेरे साथ जुड़ जाइए। आज शुरू करने वाले हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, समय बहुत कम है, एग्जाम नज़दीक आ चुका है। सो गाइस, आप सभी के लिए मुगल साम्राज्य की बात कर रहे हैं, mughal empire की बात कर रहे हैं। मैं अपनी तरफ से पूरी प्रयास करूंगा कि आज mughal empire जो है पूरे खत्म कर दूंगा। थोड़ी सी समय लगेगा पर खत्म करने की प्रयास करूंगा, देखते हैं आगे क्या होता है। सो बिना समय बर्बाद किए हुए हम आपको शुरू करते हैं अध्याय नंबर 10 और आपका mughal empire. तो अब यहाँ पे किसकी बात करते हैं, mughal empire की बात करते हैं, मुगल हम साम्राज्य की बात करते हैं। गाइस सभी को पता है कि मेडवल इंडिया को दो भागों में बांट के हम पढ़ते हैं, एक को हम बोलते हैं delhi saltanat और एक को बोलते हैं मुगल काल। delhi saltanat जो है 1206 से लेकर 1526 तक है और मुगल काल जो है 1526 से लेकर 1707 तक मुख्य रूप से है, है ना आपका। और घींचते तीरते कहाँ जाएगा, अठारह सौ सत्तावन जाएगा। लेकिन जो यहाँ से 1707 के बाद अठारह सौ सत्तावन जो हमें पढ़ना है उसे हमें आधु-, आधुनिक काल में उसे उसकी हम अध्ययन कर सकते हैं। आधुनिक इतिहास में हम आपको वहाँ पे इसको पढ़ा देंगे। सो अभी हमें 1526 से लेकर और आपका 1707 तक ही मेन देखना है, जिसमें से आपका बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगज़ेब देखना है। उसके बाद ये जो पार्ट यहाँ पे लिखा हुआ है यह मुगलों का सबसे अंतिम है जिसकी मृत्यु अठारह सौ सत्तावन में होगा, तो ये बहादुर शाह जफर है। ये यहाँ के बाद औरंगज़ेब के बाद इसका उत्तराधिकारी शासक पढ़ने होता है। क्या उत्तराधिकारी शासक पढ़ने के लिए इसके बाद होता है, तो हम आधुनिक काल में हम आपको अच्छी तरह से समझाने की प्रयास करेंगे या फिर टॉपिक हम यहाँ पे लाऊंगा। तो सबसे पहले मुगल काल में मुख्य रूप से जो मेन मेन राजा है, जहां मुख्य जिसको ताकतवर शासक कह सकते हैं, वो आपका बाबर हुए, हुमायूं हुए, अकबर हुए, जहांगीर हुए, शाहजहां हुए, औरंगज़ेब हुए, यानी तीन इधर और तीन इधर, छह आपका। इसका ट्रिक भी लिख सकते हैं आप लोग। ट्रिक इसका है भाजसा, भाजपा नहीं बोलना है, भाजसा बोलना है। ब से बाबर, एस से हुमायूं, ए से अकबर, और जे से आपका याद रखना है जहांगीर, एस से शाहजहां और आपका ए से याद रखना है औरंगज़ेब। या इसको ट्रिक में हम लिख सकते हैं बाहों में आजा सैया यारा, है ना, हम जमा देना इसको, बाहों में आजा और क्या दोस्तों सैया यारा, एक एकदम ट्रिक एकदम गजब गजब वाला है, सैया यारा, ये ट्रिक है इसका। बस होगा बाबर, ह से हुमायूं, अ से अकबर, और जा से जहांगीर, और स से बोलना है सैया, सैया, और आरा से बोलना औरंगज़ेब। तो ये आपका अंतिम मुगल ताकतवर शासक है औरंगज़ेब। और घींच तीर के खाली कहे कि अंतिम मुगल का ताकतवर शासक औरंगज़ेब, और का अंतिम मुगल शासक तो आपका बहादुर शाह जफर, या इसको बोलते हैं बहादुर शाह दूसरा। तो शुरू करते हैं इनको इंट्रोडक्शन क्या, इसका क्या क्या परिचय हो सकते हैं और सवाल क्या क्या बन सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम समझ, आपको समझाने की प्रयास करता हूं कि यहां से इंट्रोडक्शन में क्या क्या है। तैमूर लंग मध्य एशिया का एक विशाल साम्राज्य था। तैमूर लंग जो था वो मध्य एशिया का एक बहुत बड़ा साम्राज्य था। मेन जो आपका, जो आपका मिडिल एशिया था उसका एक बहुत बड़ा साम्राज्य था, उसका नाम था तैमूर लंग। अभी तैमूर लंग का हो गया भैया विघटन।
कितने भागों में? दो भागों में, पूर्वी ईरान और आपका पश्चिमी ईरान। पूर्वी ईरान और पश्चिमी ईरान। पूर्वी ईरान में सफवी वंश और पश्चिमी ईरान में ऑटोमन वंश और मध्य एशिया या ट्रांस ऑक्सियान में उज्बेक वंश। और यही एरिया फरगना था और यही फरगना का था आपका बाबर, और यही बाबर ने मुगल वंश का स्थापना करेगा। delhi saltanat का लोदी वंश का आखिरी शासक इब्राहिम लोदी को हराकर। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्या क्या यहाँ से बन सकते हैं। मुगल काल की बात करते हैं, मुगल की बात करते हैं तो मुगल जो है तुर्की या चतगाई शाखा से आया है। मुगल कौन शाखा से आया है? तो तुर्की या चतगाई शाखा से मुगल आए हैं और सुन्नी मुस्लिम है। मुगल लोग कौन सी मुस्लिम है दोस्तों? सुन्नी मुस्लिम है। मुगल की बात करते हैं तो पद या पातशाही या इसको बादशाह की उपाधि इस समय लोग लिया करते थे। सबसे पहले समझते हैं जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। यही अपना जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर साहब है, कितनी सुंदर लग रहे हैं, वाह वाह, ये गजब गजब। अब यहाँ पे बात करते हैं कब से कब तक रहेंगे, तो 1526 से 1530 तक जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का शासनकाल चलेगा, 1526 से लेकर 1530 तक। मुगल वंश का संस्थापक किसको बोलते हैं? तो मुगल वंश का संस्थापक है जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, जो delhi saltanat के आखिरी वंश लोदी वंश का शासक इब्राहिम लोदी की मार दिया था और ये मुगल वंश का स्थापना किया है। जन्म जो है आपका फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में, पिता का नाम है उमर शेख मिर्जा जो तैमूर था, और माता का नाम है कुतलुग खानम जो कि चंगेज खान के वंशज थे। आगे पॉइंट समझते हैं तो इनकी परिचय हो गया बाबर का, क्या क्या काम किए, इनके पहले क्या क्या उपाधियां हैं। सबसे पहले इनके हम टाइटल्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम इनकी उपाधियां की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले उपाधियां जो है गाजी की उपाधि, इसको खानवा का युद्ध जब लड़ा था, हम समझाएं खानवा का युद्ध कब हुआ था, उस समय इन्होंने गाजी का उपाधि लिया था, मिर्जा का उपाधि, बादशाह का उपाधि और कलंदर या खाकान का उपाधि। पानीपत के युद्ध के बाद इन्हें कलंदर की उपाधि भी दिया गया। इन्होंने अपने ऑटोबायोग्राफी तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा, ये तुर्की भाषा में है, तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा। इसके समकालीन, समकालीन मतलब समझते ना कि इसके पैरेलल में कौन कौन सा साम्राज्य चल रहा था, तो विजयनगर में कृष्णदेवराय का शासन चल रहा था इस समय था, दिल्ली में इब्राहिम लोदी थे, और आपका मालवा में महमूद शाह दूसरा था, मेवाड़ में राणा सांगा था, और बंगाल में आपका नुसरत खान, कौन था भाई साहब आपका नुसरत शाह था। कहाँ दोस्तों? ये आपका तो आपका बंगाल में। अब यहाँ पे कुछ और फैक्ट बन सकते हैं, और फैक्ट क्या बन सकते हैं इसी के बारे में। जो कृष्णदेवराय है हम आपको पढ़ाए थे, किसी के बारे में अकबर के अकबरनामा में कुछ बात, सॉरी माफ करिएगा, बाबर के बाबरनामा में भी कुछ बात इसका कहा गया। अब इसकी प्रारंभिक लड़ाई क्या क्या है, इसका है जो प्रारंभिक युद्ध क्या क्या है, ईयरली वार की हम बात करते हैं तो ईयरली वार इसका क्या क्या है, प्रारंभिक युद्ध की इसका क्या क्या है। तो सर ए पुल सबसे पहला युद्ध रहा था अफगानिस्तान में, सर ए पुल का युद्ध 1501 ईस्वी में। तो याद रखना है सर ए पुल का युद्ध कब लड़ा था दोस्तों, तो सर ए पुल का युद्ध 1501 ईस्वी में लड़ा था और यह बाबर और आपका उज्बेक शासक शैबानी खां के बीच, तो उज्बेक के शासक शैबानी खां और बाबर के बीच लड़ाई लड़ा था। इसका नाम है आपका सर ए पुल का युद्ध। बोलो कौन सी युद्ध, सर ए पुल का युद्ध जो है इनका आपका नाम है। अब हम कुछ बात को और समझते हैं गाइस। अब हम क्या क्या समझेंगे दोस्तों, यहाँ पे समझिएगा। उज्बेकों का जो शैबानी खां है, सबसे पहले युद्ध में तुलगामा पत्ती का प्रयोग किया। अब क्या होता है तुलगामा पत्ती, हम आपको कुछ ही देरी में समझाने वाले हैं। इतना बस याद रखना है कि तुलगामा पत्ती का इन्होंने क्या किया था, प्रयोग किया था। एक रफली आइडिया बताते हैं तुलगामा पत्ती क्या होता है। जैसे कि मान लेते हैं कि एक इधर से एक, एक सेना आ रहा है, एक सेना इधर से आ रहा है, एक सेना इधर से आ रहा है। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया था कि चारों तरफ अपने सेना को फैला दिया था और लगे कि पूरा भीड़ है, इस पत्ती को कहा गया तुलगामा पत्ती, और चारों तरफ खाई वगैरह था, इसलिए इसका सेना जो था खाई में गिर के मर गया था, विपक्ष होला। तो तुलगामा पत्ती का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे सम, समरकंद हार गया और पंद्रह चार में काबुल पर अधिकार कर लिया। मतलब समझिएगा, बाबर ने बाबर ने उज्बेकों को शैबानी खां से समरकंद को हार गया और पंद्रह चार में काबुल पर बाबर ने, अब आ गया काबुल की तरफ बाबर। यहाँ के हारने के बाद जब इसको हराए तो बाबर समरकंद हार गया और काबुल के पास इन्होंने पंद्रह सौ चार ईस्वी में इन्होंने आया। अब बाबर कहाँ आते हैं, पंद्रह सौ चार ईस्वी में इन्होंने आपका काबुल के पास आए पंद्रह सौ चार। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा दोस्तों, यहाँ पे सिंपल सी बात है, कहने का मतलब समरकंद हारा और वो पंचार में काबुल पर अधिकार कर लिया, यानी कि हारने के बाद खुद काबुल की ओर चला गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, भारत में बाबर की काम क्या क्या है और भारत में बाबर का आगमन से क्या क्या हम पॉइंट समझ सकते हैं। सबसे पहले बाबर ने भारत पर पांच बार आक्रमण किया। कितने बार आक्रमण किया? पांच बार आक्रमण किया। तो बाबर ने भारत पर पांच बार आक्रमण किया। सबसे पहला पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में यूसुफ जई जाति के विरुद्ध किया था। तो सबसे फर्स्ट अटैक कब था? पंद्रह सौ उन्नीस में। किसके विरुद्ध? यूसुफ जई जाति के विरुद्ध था। पांचवा आक्रमण जो है पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। कारण क्या था? पश्चिम एशिया के प्रतिकूल परिस्थितियों, काबुल से कम आयुष को आ रहा था, भारत में केंद्रीय शक्ति का अभाव था, इसीलिए यह पंद्रह सौ छब्बीस में अटैक किया था। और साथ साथ ये भी याद रखना है कि भारत में कोई योग्य शासक भी नहीं था। तो अब यहाँ पे बाबर जब भारत पर आया तो कुल चार फेमस युद्ध लड़ते हैं। उधर तो लड़ा ही लड़ा, पांच बार तो आक्रमण किया ही किया, लेकिन फेमस जिसमें युद्ध में विजयी हुआ बाबर वो आपका पांच बार। सबसे पहले पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल सन पंद्रह सौ छब्बीस में लोधी वंश का शासक अंतिम इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच हुआ था और इसमें बाबर विजयी हो गया। इसके बाद बाबर ने मुगल वंश का क्या किया, स्थापना किया। जब बाबर विजयी हुआ था तो बाबर के विजय में आपका इब्राहिम लोधी के कुछ लोगों ने बाबर को सपोर्ट कर दिया था। खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 में। खानवा का युद्ध कब दोस्तों? तो याद रखना है 17 मार्च 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था। आपका 17 मार्च 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था। राणा सांगा जो मेवाड़ का शासक था और बाबर के बीच, याद रखना पानीपत का प्रथम युद्ध में राणा सांगा जो इब्राहिम लोदी को सपोर्ट नहीं किया था, ये चुपचाप रह गया था। अगर सपोर्ट करता दोनों मिलकर इसको भगाता, क्योंकि इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के बीच पड़ता नहीं था। बाबर इसमें भी विजय हो गया। फिर आपका चंदेरी का युद्ध उनतीस जून, उनतीस जून है दोस्तों 1528 में, और ये हुआ था मेदिनी राय और बाबर के बीच। ये अफगान की शासक थी मेदिनी राय, वहां से हुआ था और बाबर इसमें विजयी हो गया। घाघरा का युद्ध 6 मई पंद्रह सौ उनतीस में अफगानों एवं आपका बाबर के बीच, इसमें बाबर विजयी हुआ। इस चार युद्ध याद रखना है। सबसे पहले बाबर पानी पिया, खाना खाया, चांद देखा, घर गया और बाबर मर गया। मतलब कि पानीपत का प्रथम युद्ध 27 में, पंद्रह सत्ताईस में, खानवा का युद्ध पंद्रह सॉरी माफ करिएगा, पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह छब्बीस में, खानवा का युद्ध पंद्रह सत्ताईस में, चांद चांद देखा मतलब चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस में और घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में और बाबर की मृत्यु पंद्रह सौ तीस में। तो बाबर की मृत्यु कब? तो बाबर की मृत्यु जो है पंद्रह सौ कितना में दोस्तों? तो याद रखना है पंद्रह सौ तीस में बाबर की मृत्यु हुआ। तो हमें क्या क्या याद रखना है? सबसे पहले याद रखना है पानी पिया छब्बीस में, खाना खाया सत्ताईस में, चांद देखा अट्ठाईस में, घर गया उनतीस में, मर गया तीस में। इतने तो काम याद रखना है। यानी पानीपत का युद्ध पंद्रह छब्बीस में, खानवा का सत्ताईस में, चंदेरी का युद्ध आपका अट्ठाईस में, घाघरा का युद्ध उनतीस में और आपका बाबर की मृत्यु तीस में। अब कुछ और फैक्ट हमें बाबर से बन सकते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बाबर ने बाबर ने आपका सबसे पहले भेरा का युद्ध लड़ा था। कब? पंद्रह सौ उन्नीस में बाबर ने भेरा का युद्ध, जो कि आपका यूसुफजाई जाति के साथ आया था, और पहली बार बाबर ने तोप का प्रयोग किया। तोप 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 समझते हैं ना, है ना, वो तोप नहीं जो बम वाला तोप होता है, इन्हें कि भोजपुरी में जवानी ले तोप रे, ये सब ये सब नहीं चलेगा यहाँ, है ना। ये भेरा का युद्ध पंद्रह सौ आपका उन्नीस में हुआ था। इतनी बात समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस में हरियाणा में, क्या हरियाणा में हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ कितना ईस्वी में आपका दोस्तों, आपका छब्बीस ईस्वी में आपका हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध। इब्राहिम लोदी और आपका बाबर के बीच। इसमें इब्राहिम लोदी जो आपका पहला सुल्तान था जो युद्ध भूमि में मारा गया और बाबर इसमें जीत गया। अब यहाँ पे बाबर ने क्या क्या चीजों का यहां प्रयोग करता है, तो बाबर सबसे पहले आपका तुलुगामा पत्ती का प्रयोग किया था। कौन पत्ती गाइस? तुलुगामा पत्ती। अब हम समझाते हैं आपको कि तुलुगामा पत्ती हम किसको कहेंगे, कौन से सिस्टम्स को, कौन सी पद्धति को हम तुलुगामा पत्ती के नाम से जान सकते हैं। गाइस आपको याद रखना है तुलुगामा पत्ती एक ऐसी पत्ती थी जिसमें से क्या था ना, बाबर अपनी कम सेना लगाया था, लेकिन कम सेना जो था उसका बहुत प्रशिक्षित सेना था, एकदम फुल ट्रेनिंग इसके पास था। और जब फुल ट्रेनिंग इसके पास था तो क्या किया, अपने सेना को गजब स्टाइल में से आया और चारों तरफ जो स्टाइल में आपका सेना, और जो इधर से आया था इब्राहिम लोदी की सेना, इसके तरफ नदी थी, खाई थी, और खाई में क्या किया था, खाई में क्या किया था, मान लें कि इनका सेना ऐसे है, और खाई में क्या किया था कि ये पूरे के पूरे ढक दिया था आपकी कचरा वगैरह से, और सभी सेना इधर चला गया था बाबर का, और जो इसका सेना इब्राहिम लोदी का आ रहा था वो इधर की आ रहा था, और आधा सेना इसको गिर इधर मर गए थे। तो इसको हम बोलते हैं तुलुगामा पत्ती। तोपची की बात करते हैं तो दो गाड़ियों के बीच, दो गाड़ी की हम बात कैसे कैसे करें, आप आपसे देखिए कैसे हमको है ना, माफ करिए, हम जो कैमरा है यहाँ पे, दो गाड़ियों के बीच, जैसे एक गाड़ी ही है एक गाड़ी ही है, एक वो मान लीजिए ट्रैक्टर है ना, एक ट्रैक्टर है ना, और दो ट्रैक्टर के बीच, दो ट्रैक्टर के बीच बम को एकदम रख देना, दो ट्रैक्टर के बीच बम को रख देना कहलाता है तोपची। और इसका दो तोपची था उस्ताद अली और मुस्तफ़ा खान। दो को निशानेबाज भी आते हैं, निशानेबाज कहे या, या तोपची कहे तो उस्ताद अली या फिर आपका मुस्तफ़ा खान थे। तोपों हेतु उस्मानी या रूमी पत्ती का प्रयोग किया गया। युद्ध के बाद बाबर ने कलंदर की उपाधि लिया या खाकान की उपाधि बोल सकते हैं। मुस्लिम व्यापारियों को तमगा से मुक्त कर दिया। ग्वालियर नरेश विक्रमजीत की मौत हुमायूं ने यहीं पे कोहिनूर हीरा आपका प्राप्त किया था, तो इसी से आपका कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। जीत का श्रेय बाबर ने दिया था घुड़सवार तीरंदाज का, क्या तीरंदाज या घुड़सवार को इन्होंने जीत का श्रेय दिया था बाबर ने। अब हम कुछ और बातें चलते हैं। खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 में यूपी में हुआ था। मेवाड़ के शासक राणा सांगा। युद्ध जीतने के बाद बाबर ने यहाँ पे जिहाद का नारा दिया था, मतलब युद्ध जीतने के बाद नहीं, युद्ध जीतने हेतु, मतलब युद्ध जब जीता लड़ा जा रहा था तो बाबर ने नारा दिया था जिहाद का, और जीता तो उपाधि लिया, गाजी का उपाधि लिया। चंदेरी का युद्ध 1528 में हुआ था, जनवरी 1528 में हुआ था दोस्तों, माफ करिएगा वहां जून शायद बोल दिया था, जनवरी 1528 में हुआ था। मेदिनी राय, और इसमें स्त्रियों का जौहर बाबर पहली बार देखा था, और शेरशाह बाबर की ओर से उस समय लड़ा था। जो शेरशाह अभी हम लोग पढ़ेंगे सूर्यवंश का स्थापना करेगा, वही शेरशाह वहां बाबर की ओर से लड़ेगा, उसमें बाबर का सेना हुआ करता शेरशाह। अभी जौहर क्या होता है बड़ा ध्यान समझिएगा। कई सारी स्त्रियां, जब क्या होता है ना कि स्त्री का जो पति लोग होते हैं वो युद्ध में गए होते हैं, राजा का पत्नी युद्ध में गए होते हैं, तब वह पत्नी लोग इंतजार करते हैं कि भाई साहब युद्ध में मेरे पति जीते कि मेरे पति हारे। अगर उनकी पत्नी जीत गए तो खूब माला वाला लेकर आएंगे, अगर उनकी पत्नी हार, पति उनके हार गए तो पत्नियां सब क्या करती थी कि अगर पति हार गए तो उस समय के राजा जो था उनकी सुंदर सुंदर बीवियों को उठाकर अपने पास लेकर चल जाते थे। तो इसमें से उनकी जो पत्नी होती थी वह एक साथ उकर अगर सुने कि भैया सब मरा गया, सब हार गया, तो उन लोग एक साथ पेन ओढ़ के एकदम सज धज के और आग में कूद को जान दे देते थे। यानी कि जब स्त्रियों सामूहिक रूप से आग में कूदकर जान देने की प्रक्रिया को जौहर कहते थे, और बाबर चंदेरी के युद्ध में यह बात को पहली बार देखा था।
बात करते हैं घाघरा का युद्ध मई पंद्रह सौ उनतीस में हुआ था। अफगान का शासक महमूद लोदी था और इसमें जल व थल से लड़ा था, मतलब जल सेना भी था और थल भी था। और बंगाल के शासक नुसरत शाह से उन्होंने संधि किया था और बाबर की मृत्यु 26 दिसंबर 1530 में लाहौर, सॉरी माफ करिएगा, आगरा में हुआ था। तो बाबर की मृत्यु कब हुआ था? 26 दिसंबर 1530 में आगरा में। प्रारंभिक कब्र जो उसका है आगरा के आराम बाग में शुरुआत में उसको दफना दिया गया। लेकिन उसकी पत्नी के पत्नी जो मुबारक यूसुफ जई था, जब उनकी किताब बाद में पढ़ रहा था, लगभग लगभग ये शेर शाह सूरी के शासनकाल में उनकी जो बाबर जो अकबरनामा लिखे थे ना, उसमें लिखे थे कि हमें अकबर, सॉरी माफ करिए, बाबरनामा जो लिखे थे, ये बार बार दिमाग में अकबरनामा रहा गाइस, बाबरनामा या तुजुक बाबरी लिखे थे, उसमें उन्होंने कहा था कि भैया हम जब मरेंगे तो हमारा कब्र को काबुल में दफनाना। लेकिन ओकर आदमियन सब पहले ये किताब पढ़बे नहीं किया था, तो कहाँ दबा दबा दिया? आगरा में। ओकर बाद अगर पत्नी लगा यह हमार जानू कहा था काबुल में, तो ओकर कब्र खोद के ये काबुल में दफना दिया। इतनी बात समझ में आई क्या? आगे बढ़ते हैं। अब जब मृत्यु हो गए तो बाबर से कुछ अन्य फैक्ट भी हम समझ सकते हैं। इनके अदर फैक्ट क्या क्या हो सकते हैं बाबर का अदर फैक्ट। सबसे पहले साहित्य की बात करते हैं तो मातृभाषा तुर्की था। बाबर के समय मदर लैंग्वेज टंग क्या था भाई साहब? तुर्की था। आत्मकथा बाबर नामा या तुजुक ए बाबरी, इसको फारसी भाषा में अनुवाद किया था अब्दुल रहीम खान ए खाना, या इसका सपोर्ट किया था पायंदा खान। चार बाग योजना का वर्णन जो बाद में अकबर ने बनाया था इन बाबर के इसी आत्मकथा में था। मुबैयान नामक पद शैली को जन्मदाता देते हैं। खत बाबरी व दीवान की रचना यहाँ पे किया था। अब यहाँ पे कुछ और फैक्ट क्या क्या बन सकते हैं बाबर से संबंधित, है ना। तो अब यहाँ पे गवर्नर मीर बकी ने अयोध्या में बाबरी मस्जिद का निर्माण किया था। तो आपकी बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? गवर्नर मीर बकी। सूफी संत ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार का शिष्य था। सड़क मापने हेतु गज ए बाबरी नामक इकाई का स्थापना किया था। कुषाण के बाद पहली बार काबुल और कंधार भारत के हिस्सा में बना था। उत्तराधिकारी इसका बेटा का नाम है हुमायूं बने थे। अब समझते हैं, ये फिगर आप देख पा रहे हैं सारी स्थिति इनका है। अब हम समझते हैं दोस्तों कि अब यहाँ पे हुमायूं से क्या-क्या सवाल यहाँ पे आ सकते हैं। तो हुमायूं जो है आपका पूरा नाम नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं, क्या? नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं, जो कि 1530 से लेकर 1556 तक शासन करेगा। लेकिन दोस्तों याद रखना है, यहाँ पे कुछ समझना है, 1530 से लेकर 1540 तक शासन किया। उसके बाद शेर शाह सूरी नामक व्यक्ति ने आपका हुमायूं को भगा दिया और हुमायूं चला गया दूसरी जगह। फिर से यहाँ पे 1540 ईस्वी से लेकर 1555 तक यहाँ पे सूरवंश चलते हैं। और जब सूरवंश खत्म हो गया तो फिर से बाबर आया था 1555 से 1556। तो ये डेट इंपॉर्टेंट यहाँ पे इस, इस तरह से समझने की प्रयास करेंगे। अब परिचय समझते हैं। 29 दिसंबर 35 में मुगल साम्राज्य का बादशाह बना। इसने पहले आपका बदखसा का सूबेदार था। बाबर की बात करते हैं तो बाबर ने दोस्तों इनकी जो आपके बेटा हुआ थे, इसका सबसे बड़ा बेटा हुमायूं था। तैमूर परंपरा के अनुसार साम्राज्य का विभाजन इसी समय हुआ। कामरान जो काबुल, कंधार और पंजाब का क्षेत्र, अस्करी जो आपका संभल का क्षेत्र था और हिंदाल जो आपका अलवर का क्षेत्र थे, यानी यहीं पे थोड़ा बहुत इन्होंने अपनी हिस्सा को बांट दिया था, लेकिन कहा था सब एक साथ रहना, लड़ना मत, बस अलग अलग काम करना। अब यहाँ पे इन्होंने दीन पनाह नामक नगर की स्थापना किया था और दीन पनाह नामक नगर की बात करते हैं तो दीन पनाह नामक पुस्तकालय भवन की भी स्थापना किया था दिल्ली में उन्होंने 1533 ईस्वी में। याद रखना 1533 में दीन पनाह नामक पुस्तकालय भवन का स्थापना किया था। ज्योतिष में विश्वास करते थे, सात दिन में सात रंग के कपड़ा पहनता था और अफीम का शौकीन था। भाई इतने कितना एकदम झलका हुआ कपड़ा पहन ले है, इतना कोई नहीं पहले था, अफीम का शौकीन था। सात दिन में सात रंग का कपड़ा कौन पहनते थे? तो याद रखना है सात दिन में सात रंग का कपड़ा बाबर पहनते थे। अगला पॉइंट समझिएगा, हिमा सॉरी अरे भाई हुमायूं पहनते थे। अब यहाँ पे बाबर मत माफ करिएगा, हुमायूं पहनते सात दिन में सात कपड़ा। आगे बात करते हैं हुमायूं का कुछ प्रमुख युद्ध की हम यहाँ पे बात करते हैं। मेजर वार ऑफ हुमायूं है ना, हुमायूं ने कौन कौन सी लड़ाई लड़ा और कितनी इंपॉर्टेंट सब लड़ाई हुमायूं के लड़ा गया था। गाइस याद रखना है, सबसे पहले हुमायूं ने 1531 में एक आपका कालिंजर के शासक प्रताप रुद्रदेव से भिड़ गया था। फिर आपका दौरा महमूद लोदी से भिड़ गया था दौरा में। फिर आपका चुनार का प्रथम घेरा किया था शेर खान से भिड़ गया था इन्होंने, है ना, 1532 में शेर खान से भिड़ गया था। इसको हम लोग बोलते हैं देव, देव, देवरिया का युद्ध। कौन सा है बाबू? देवरिया का युद्ध हम लोग बोलते हैं। अगला है 1535-36 में बहादुर शाह से इसका थोड़ा बहुत संघर्ष हुआ था। पंद्रह में इसका होता है चौसा का युद्ध और पंद्रह सौ चालीस में कनौज या बिलग्राम का युद्ध हुआ था। और कनौज या जो बिलग्राम का युद्ध हम जो बात कर रहे हैं वह आपका हुआ था शेर खां से पंद्रह सौ उनचालीस चालीस में। क्या पंद्रह सौ उनचालीस चालीस में आपका चौसा का युद्ध, कनौज या बिलग्राम का। तो उनचालीस में चौसा का युद्ध जिसमें बाबर और अरे बाबर नहीं, बाबर का सेनापति शेर खां, सेनापति भी नहीं है इसका <laughs> भाई साहब आज क्या हुआ दिमाग में, माफ करना दोस्तों। तो बाबर का जो ये आपका सेना के रूप में काम किया शेर खां, यही आपका इसके बेटा हुमायूं के विरुद्ध में चौसा का लड़ाई लड़ लिया था। और पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा का लड़ाई में हुमायूं का तिलमिला दिया था। हुमायूं की भागने गए थे, ये बिहार के बक्सर जिला में चौसा का युद्ध हुआ था। समझ में आया? अब क्या है उसके बाद इसके अगला साल, ठीक अगला साल 1540 में उत्तर प्रदेश के कन्नौज में एक युद्ध हुआ, बिलग्राम का युद्ध। और इसमें बाबर ने, बाबर इसने शेर खान ने हुमायूं को क्या कर दिया, आपका हरा दिया। किसमें? कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध में। कौन दोस्तों? तो आपका शेर खां किसको हराता है? हुमायूं को हरा देता है। इतनी बात समझ में आया क्या? अब पॉइंट और समझिएगा, यह युद्ध से हुमायूं छोड़कर चला गया।
और यहां पे 1540 में एक नया वंश का स्थापना होता है, सूरवंश, और इसका शासक होगा यही शेर खां, इसी का नाम है, यही उपाधि लगा शेर शाह सूरी। और यहां पे बाबर, बाबर का बेटा जो है हुमायूं जो है वह आपका यहां से चला जाएगा। कहां जाएगा सर? पाकिस्तान राजस्थान के सीमा पर चला जाएगा, वो हम बाद में समझाएंगे। उसके बाद जब हुमायूं का बेटा आएगा, सुने ध्यान से, अकबर, और अकबर बड़ा होगा और फिर वह आएगा लड़ाई करने के लिए दिल्ली में, और लड़ाई करेगा और 1555 लड़ाई करेगा और मछीवाड़ा का युद्ध लड़ेगा अफगान सरदार नसीब खां के विरुद्ध। अब यहां पे 1555 में एक और लड़ाई करेगा, सरहिंद का लड़ाई करेगा, और यह सुल्तान सिकंदर शाह सूरी, ये जो सूर्यवंश का आखिरी शासक था सिकंदर सूरी, और दोनों को पटक पटक के मारेगा और फिर से भारत में अकबर और हुमायूं बाप बेटा दोनों मिलके भारत में एक नया वंश का स्थापना करेगा, फिर से वही वंश लाएगा, मुगल वंश लाएगा। इसीलिए 1530 से 40 और फिर 1555 से 56 हुमायूं गद्दी पर फिर से बैठता है, क्योंकि फिर से यह अपना मुगल का वापस कर लिया था। तो वापस अगर कहेगा कि किस युद्ध में यह गड़बड़ा गया था, तो भैया चौसा का युद्ध और आपका कन्नौज का युद्ध में, ये दोनों युद्ध में हुमायूं पिटा गया था, लेकिन मछुआरा का युद्ध और सरहिंद का युद्ध में हुमायूं जीता अपने बेटा अकबर के दम पर, और फिर से यहां पे वंश का स्थापना किया और वापस लाया मुगल काल। अब यहां पे कुछ पॉइंट समझते हैं। यहाँ पे चुनार का प्रथम घेरा की बात कर लेते हैं कि आखिर चुनार का प्रथम घेरा क्या था। The first circle, circle of Chunar आपका 1500 कितना की बात करते हैं, 32 ईस्वी में। वही चीज को हम डिटेल से यहाँ पे समझने की क्या कर दोस्तों, तो आपका हम प्रयास करते हैं ना। तो अब यहाँ पे 1532 में चुनार कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। पूर्व भारत का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? चुनार को कहा जाता है। थल मार्ग व अमीर मार्ग का नियंत्रण कौन करता है? चुनार करता है। बाबर बनाम अफगानी शेर खां जो आपका है वो आपका कहाँ है? चुनार की बात करता है। परिणाम इसका क्या हुआ? हुमायूं की आगरा में वापसी हो गया। दिल्ली में दीनपनाह नगर की स्थापना की और दीनपनाह पुस्तकालय भवन भी आया। बहादुर शाह से संघर्ष करना क्या कर दिया इन्होंने, शुरू कर दिया। अब यहाँ पे बहादुर शाह से संघर्ष में इनको क्या क्या हुआ? गुजरात के शासक जो बहादुर शाह था, जो अफगान था, गुजरात और मालवा पर मुगल का अधिकार था। बहादुर शाह मांडू और मांडू हुमायूं पर कब्जा किया। चंपानेर जो है बहादुर शाह पुर्तगालियों के साथ क्या हुआ, मारा गया। किंवदंती की बात करते हैं तो रानी कर्णावती ने हुमायूं को राखी भेजी थी, जो आपकी है किंवदंती के। हुमायूं ने अपने भाई अस्करी को सौंपा है ना, अपने भाई किसे को सौंपा? अस्करी को सौंपा। अब हम बात करते हैं चौसा का युद्ध में।
कौन सा युद्ध दोस्तों? चौसा का युद्ध की हम बात करते हैं तो आपका 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस में एक लड़ाई हुआ था, उसका नाम है चौसा का लड़ाई। क्या? चौसा का लड़ाई। यह चौसा का लड़ाई जो है, चौसा बिहार के बक्सर जिला में है, कर्मनाशा नदी है। यह हुमायूं और शेर खां के बीच लड़ा था। इसमें शेर खां विजयी हुआ और अपने आप को कहा हम शेर शाह की उपाधि लिया। निजाम नामक भिश्ती ने हुमायूं को जान बचाया थी, क्योंकि कर्मनाशा नदी में हुमायूं बह गया था, तो निजाम नामक भिश्ती ने उनको क्या कहा था, जान बचाई है। अब निजाम नामक भिश्ती ने जब जान बचाई तो हुमायूं ने क्या किया, निजाम को एक दिन का सुल्तान बना दिया। और कहा लो भाई तुम एक दिन का राजा बनो। कौन? निजाम नामक भिश्ती। अरे बकलवा का किया, चमड़े का सिक्का चला दिया। तो आपको याद रखना है कि मुगल काल में चमड़े का सिक्का किसने चलाया था, तो निजाम नामक व्यक्ति भिश्ती ने, जो कि हुमायूं का जान बचाया था और उसे एक दिन के लिए, एक दिन के लिए राजा को बना दिया गया था। यह हुमायूं की भूल थी, क्योंकि कहा जाता है दोस्तों कि हुमायूं क्या था, आपका भूल थी कि उन्हें राजा बना दिया गया था। अब हम पॉइंट समझते हैं। अब यहाँ पे कन्नौज का युद्ध के बारे में डिटेल समझते हैं। सारी बात को डिटेल्स में मैंने यहाँ पे सजाया है। कन्नौज का युद्ध या फिर हम इसको कहते हैं विलग्राम का युद्ध। क्या विलग्राम का युद्ध बोलेंगे दोस्तों, या फिर हम कन्नौज का युद्ध बोलेंगे। और विलग्राम या कन्नौज का युद्ध की हम बात करते हैं तो पंद्रह सौ चालीस में, क्या पंद्रह सौ चालीस में कन्नौज या विलग्राम का युद्ध हुआ। हुमायूं, हिंदल, अस्कनी और इधर से साथ शेरशाह और अफगान के बीच जो आपका हो रहा था, जो शेरशाह अफगान के था, हुमायूं, हिंदल, अस्कनी सब कई वर्षों तक सिंध में भटका इन्होंने। हिंदाल के आध्यात्मिक गुरु मीर अली पुत्र हमीदा बानो बेगम से क्या कर दिया, निगाह कर दिया। ईरान का शाह दरबार में शरण लिया। पंद्रह सौ पैंतालीस में काबुल में उन्हें फिर से पुनः काबुल अधिकार किया और यहाँ पे भारत में द्वितीय अफगान साम्राज्य की क्या हो गई, आपका स्थापना हो गया। ये आपका हुमायूं। जब हम बात करते हैं सारी चीजों जो आपका हुमायूं यहां से चला गया, क्योंकि कन्नौज का युद्ध में आपका शेरशाह जीत चुका था और फिर से एक अफगान वंश का स्थापना किया। प्रथम अफगान वंश किसे बोलते हैं, लोधी वंश का बोलते हैं। अब ये सारी काम हुए, चला गया भैया हमीदा बानो बेगम से इसका क्या हो गया, निकाह हो गया। ईरान का शासक के दरबार में शरण लिए इन्होंने और पंद्रह सौ पैंतालीस में काबुल कंधार पर इन्होंने धीरे धीरे करके अधिकार करना शुरू किया। अब हम बात करते हैं इनके मृत्यु और अन्य तथ्य के बारे में। क्या क्या इनके मृत्यु है और आपका हुमायूं का अन्य तथ्य। मृत्यु जो हुआ इनका पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, है ना। अब दीनपनाह भवन में पुस्तकालय से गिरने से, जब यह पुस्तकालय भवन बनाए थे, दीनपनाह नामक पुस्तकालय भवन बनाए थे पंद्रह तैंतीस में, तो उन्होंने बाबर सॉरी हुमायूं वहां पे गए थे और वह वहां पे पुस्तकालय भवन में गिर गए, इनकी मृत्यु हो गया। दफन की बात कर, दिल्ली में हाजी बेगम के द्वारा दफन किया गया। उत्तर भारत की वास्तु शैली में नए दौर कब प्रारंभ हुआ, तो याद रखना है संगमरमर के गुंबद से, जो यहाँ पे इनकी चर्चा यहाँ पे आती है। उत्तर भारत में ही से आपका वास्तुकला के नए दौर आपका आरंभ हुए थे। हुमायूं की बात करते हैं, हुमायूं नामा जो है ये आपका हुमायूं का बायोग्राफी या आत्मकथा है जिसकी रचना गुल बदन बेगम ने की थी। तो अगर पूछेगा हुमायूं के जो रचना है वो किसने किया था? गुल बदन बेगम ने किया था। अब बात करते हैं हुमायूं के बारे में इतिहासकार लेनपुल ने क्या कहा है। तो हुमायूं के बारे में इतिहासकार लेनपुल ने कहा है हुमायूं गिरते पड़ते इस जीवन से मुक्त हो गया, ठीक उसी तरह जिस प्रकार जिस तरह तमाम जिंदगी वह गिरते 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 पड़ते लड़ता रहा। क्योंकि देखा जाता है दोस्तों तो यहाँ पे हुमायूं ने आया भाई साहब जिस दिन से वह लड़ाई झगड़ा करते रहा, इसलिए इसको गिरते पड़ते की तुलना कहा गया। अब यहाँ पे हुमायूं चला गया, शेर शाह सूरी ने एक नया वंश की स्थापना किया यहाँ पे, उस वंश का नाम है सूरवंश। क्या नाम दोस्तों? सूरवंश। तो अब हम पहले पढ़ लेते हैं सूरवंश के बारे में। तो सूरवंश का संस्थापक था शेर शाह सूरी। इसका राजा आपका शेर शाह है, इस्लाम शाह है, फिरोज शाह है, मोहम्मद शाह इंपॉर्टेंट नहीं है, शेर शाह से ज्यादा एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। इस शेर शाह तो आप समझ गए हैं कि, कि कनौज या बिलग्राम का युद्ध में शेर शाह सूरी ने हुमायूं को भगा दिया था। तो अब यहाँ पे सड़सठ वर्षों की आयु में पंद्रह चालीस में दिल्ली में एक सूर्यवंश की स्थापना शेर शाह सूरी ने किया था। जन्म इनका बात करते हैं शेर शाह सूरी का, तो चौदह सौ बहत्तर में। बचपन का नाम की बात करते हैं तो बचपन का नाम इसका है फरीद खान। क्या नाम है? फरीद खान। पिता का नाम करते तो सासाराम के जामींदार थे। पिता का नाम जो पिता का नाम जो है हसन खान। क्या नाम है? हसन खान पिता का नाम इसका है और यह सासाराम के जमींदार थे। उपाधियों की बात करते हैं तो शेर खान बिहार के सूबेदार बहार खान लोहानी के यहाँ नौकर पर या अपनी वहां नौकरी करते थे। एक बार शेर से लड़ गए तो बिहार का सूबेदार बहार खान लोहानी ने इसे शेर शाह का उपाधि दिया, हजरत आला का उपाधि लिया। शेर शाह पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा के युद्ध के बाद कहलाया। मतलब कि जो ये फरीद खां है वो शेर शाह कब से कहलाया? तभी युद्ध को जीत गया था पंद्रह सौ उनचालीस में। इनकी मृत्यु है पंद्रह सौ पैंतालीस में कालिंजर अभियान के समय, है ना। कौन अभियान समय? कालिंजर अभियान के समय पंद्रह सौ उनचालीस में इनकी मृत्यु हो गया। शासक किरत सिंह के दौरान उनका उक्का नामक यंत्र से, उक्का नामक यंत्र क्या था समझिएगा दोस्तों, उन्होंने पंद्रह सौ पैंतालीस में कालिंजर अभियान पर गया था। जब वो कालिंजर अभियान पर गए थे तो वहां का शासक था शासक किरत सिंह, और इन्होंने क्या किया, याक का गोला जो है वह किरत सिंह के एरिया में फेंका, यानी किरत सिंह का जो बहुत बड़ा दरवाजा लगा हुआ था उसका बाउंड्रिंग था उस पर फेंका, और वह आग का गोला उक्का नामक यंत्र जो है, जो भी आग का गोला टाइप का यंत्र था वह इसी पर आके गिर पड़ा। तो इसी से उनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। इनका मकबरा की बात करते हैं तो बिहार का सासाराम में यही इनका मकबरा है। बिहार का सासाराम हिंद व ईरानी कला का समन्वय है इनकी मकबरा। शेर शाह की हम बातें अब पढ़ ले। प्रमुख युद्ध की बात करते थे एक बार हम तभी भी उस समय पढ़े थे कि प्रमुख युद्ध क्या क्या थे। अब यहाँ पे पूरे डिटेल्स में उनकी युद्ध की हम चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले मुगलों की ओर से, बाबर की ओर से शेरशाह ने चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस में लड़ा था। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में हुमायूं के खिलाफ लड़ा था, है ना। बिलग्राम या कनौज का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में हुमायूं को खिलाफ लड़ा था और हुमायूं को हरा भी दिया था। रायसीन आक्रमण पंद्रह सौ तैंतालीस में किया था शासक पूरण पूरणमल के विरुद्ध। मारवाड़ में पंद्रह सौ चौवालीस में जब खुद शासक बना था तो शासक मालदेव के बीच लड़ाई किया था। कालिंजर की बात करते हैं तो कालिंजर में जो आपका है पंद्रह सौ पैंतालीस में कीरत सिंह के, और ये इसके अंतिम युद्ध सा अंतिम लड़ाई था क्योंकि इनकी यहाँ पे मृत्यु हो गए थे। शेरशाह मारवाड़ युद्ध में राजपूतों के शौर्य से इतनी प्रभावित हुआ कि उसने कहा, मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए लगभग हिंदुस्तान का साम्राज्य खो चुका है। यहीं पे उन्होंने आपका राजपूतों के, के बारे में, राजपूतों से अटैक के समय इन्होंने ये बात को कहा था। अब ये क्या क्या आर्थिक सुधार वगैरह किया, इकोनॉमिक रिफॉर्म जो है इन्होंने क्या क्या किया। गाइस इकोनॉमिक रिफॉर्म है जो क्या क्या इनको समझने वाली बात है। शेरशाह सूरी आर्थिक भू राजस्व सुधारों के लिए जाना जाता था। तो शेरशाह सूरी जो है आर्थिक भू राजस्व सुधारों के क्या जाना जाता था। इसके सहायक टोडरमल थे, जब्त प्रणाली व आपका टोडरमल थे जो जब्त प्रणाली था, और इसके साथ अहमद खां थे। सुधार की बात करते हैं, शेरशाह ने भूमि को माप के लिए बत्तीस अंक वाले सिकंदरी एक गज एवं सन ए डंडी का प्रयोग किया। एक सौ अठहत्तर ग्राम चांदी का रुपया व तीन सौ अस्सी ग्राम चांदी का दाम चलाया था। दोस्तों यहाँ पे तीन प्रकार के उन्होंने सिक्का चलाया था, यहाँ पे आपको समझा देते हैं। एक था आपका दाम, एक था आपका रुपया और एक था आपका असरफी। असरफी, असरफी सोने का सिक्का असरफी, चांदी का दाम और तांबा का तांबा था, तांबा का दाम था। अब यहाँ पे सोने को सिक्का को क्या कहा उन्होंने, असरफी कहा, चांदी के सिक्के को रुपया कहा था और तांबे को दाम कहा था। गरीब लोग इसका प्रयोग करते थे, मध्यम के लोग इसका प्रयोग करते थे और अमीर लोग असरफी का प्रयोग करते थे। शेरशाह के समय पैदावार का लगभग एक प्रतिशत भाग सरकार के टैक्स या लगान के रूप में वसूली करता था। एक बटा तीन मतलब क्या होता है, एक तिहाई मतलब क्या होता है गाइस, तो समझना दोस्तों। अगर आपने तीस किलो अनाज उपजाया है तो इसका एक बटा तीन मतलब कि दस किलो राजा को देना पड़ेगा और बीस किलो आपको रखना पड़ेगा। तो इनका टैक्स से कुछ बातें थी। अगला फैक्ट क्या समझते हैं, भू राजस्व अधिकारी को वेतन को जरिमाना कहा गया। मतलब कि जो भूमि का देख रेख करते थे वो अधिकारी के वेतन को जरिमाना कहते थे। टू पॉइंट फाइव प्रतिशत भूमि सर्वेक्षण देता था और मुंह सिलाना जो है टू पॉइंट, इसी को हम लोग मुंह सिलाना यानी कि जो भूमि को सर्वेक्षण करता था उसे हम लोग कहते हैं मुंह सिलाना।
कर संग्रह कर जो टैक्स को तसलता था वो आपका पांच परसेंट नामक कर लेते थे। मध्यस्थों की समाप्ति किया। कबूलियत व पर्दा प्रथा का क्या किया इन्होंने आरंभ किया। अब यहाँ पे हम कुछ और बातें समझने की कोशिश करते हैं। इसका अदर फैक्ट क्या क्या है, अन्य पद क्या क्या। गाइस सबसे पहले 1541 में पाटलिपुत्र नामक पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया। अगर क्वेश्चन आवे कि पट, पाटलिपुत्र का स्थापना तो उदयन किया था जो हर्यक वंश का राजा था। इसी पाटलिपुत्र को पटना किसने बनाया, तो आपका 1541 में शेर शाह सूरी ने पटना शहर का स्थापना किया। पटना शहर, पटना भी क्षेत्र है, उसका नाम है पाटलिपुत्र। तो पटना शहर ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, पटना शहर 1541 में शेर शाह सूरी और पाटलिपुत्र उदयन जो कि हर्यक वंश का शासक था। GT road, grand trunk road की मरम्मत करवाए थे। डाक प्रथा का प्रचलन भी यही करवाया था। मलिक मोहम्मद जायसी शेर शाह का समकालीन था और मलिक मोहम्मद जायसी जो है एक उपन्यास लिखे हैं, बहुत सारा उपन्यास लिखे हैं मलिक मोहम्मद जायसी। अब यहाँ पे वास्तुकला की बात करते हैं, आर्किटेक्चर की बात करते हैं, तो रोहतासगढ़ के किला बनाया जो कि आपका रोहतास बिहार में है। किला एक कोना जो दिल्ली में बनाया। कन्नौज के पास शेरसुर नगर की इन्होंने स्थापना किया था जो कि यूपी में है। सत्रह ज्यादा इनके समय सराय थे। हुलिया और दाग प्रथा का शुरुआत किया था इन्होंने। इससे पहले भी हुलिया और दाग प्रथा का शुरुआत हो गया था, इन्होंने भी हुलिया और दाग प्रथा का व्यवस्था किया था। आगरा में दान लंगर चलाए थे, है ना, दान लंगर आगरा में चलाए थे। कुछ बातें और है, किनी जो है इस पाठान ने अपने पांच वर्षों जितना कुछ कर डाला उतना मुगल मुगल अंग्रेज भी ना कर सके। मतलब किनी इतिहासकार है, इन्होंने कहा था कि इस व्यक्ति ने जितना पांच साल में किया मुगल काल उतने पूरे जीवन में ना कर सके, ये इन्होंने आपको बताया था। अब यहाँ पे हुमायूं की वापसी। अब भैया हुमायूं की वापसी तभी होगा जब मुगल सिर सूर वंश का बर्बादी होगा। तो इसने हुमायूं ने शेर शाह को हराने के बाद जीवन सिंध में बिताया। मतलब जब शेर शाह इसको भगा दिया था तो हुमायूं कहाँ चला गया था, सिंध में चला गया था। 1541 में सिया गुरु वीर बाबा की दोस्ती की दोस्त की पुत्री हमीदा बानो बेगम से विवाह किया और अकबर इसकी माँ हुई, मतलब ऐसे जन्म हुआ अकबर का। 1545 से 55 तक काबुल, पेशावर और लाहौर पर कब्जा करके हुमायूं रखा था। मई 1555 में अफगान के सरदार नसीब खान से मछीवाड़ा का युद्ध लड़ा। तो मछीवाड़ा का युद्ध जो आपका अफगान के सरदार नसीब खान से और हुमायूं के बीच लड़ा जाएगा। जून 1555 में सिकंदर शाह जो कि आपका सूर्यवंश का अंतिम शासक था, सरहिंद की लड़ाई लड़ा और यहाँ पे युद्ध में लड़ रहा था बैरम खान जो कि अकबर का संरक्षक भी होंगे, और हुमायूं ने पंजाब और आगरा तक क्या हुआ पहुंच गया। उसके बाद करते हैं 27 जनवरी 1556 में दीन पनाह महल दिल्ली में पुस्तकालय भवन में इसकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। और इसका बेटा था अकबर। तो अगला शासक कौन बनेगा, अकबर बनेंगे। और अकबर से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं और सबसे ज्यादा मुगल काल में कोई प्रसिद्ध है और सबसे ज्यादा मुगल काल में कोई इंपॉर्टेंट है तो गाइस याद रखना है अकबर जो है ये सबसे ज्यादा मुगल काल में इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात करते हैं अकबर का पूरा नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर अकबर का पूरा नाम था, जिसकी कार्यकाल 1556 से लेकर 1605 ईस्वी तक चला था। अकबर की जन्म की बात करते हैं तो 15 अक्टूबर 1542 में अकबर का जन्म हुआ। इनके पिता का नाम हुमायूं, माता का नाम हमीदा बानो बेगम थी। और यह स्थान कहाँ था तो राणा वीर साल के महल अमरकोट सिंध, जो कि अभी पाकिस्तान में चला गया है, वहीं से इनका जन्म हुआ था। इनका नाम क्या है तो भैया इनका नाम जलाल थे, जो आपका वहां पर जन्म हुआ था। और इनका शिक्षक का नाम क्या था, अब्दुल लतीफ था। इनका एक मास्टर थे अब्दुल लतीफ। अब हम कुछ और बेसिक बात करते हैं। यही अकबर साहब हैं और अकबर एक अच्छा शासक थे, इसलिए इसे अकबर महान भी कहा जाता है। क्या, अकबर महान। बाद में इनकी दो शिक्षक और आएंगे, पीर मोहम्मद और बैरम खां। बैरम खां संरक्षक बनेगा, पीर मोहम्मद भी थोड़ा बहुत देखरेख करेगा। आगे बढ़ते हैं। अकबर की सॉरी माफ करिए, हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर जो है कालानौर पंजाब में था। जब हुमायूं की मृत्यु हुआ था तो अकबर कहाँ था, कालानौर पंजाब में था आपका अकबर। 14 फरवरी 1556 ईस्वी को याद रखना, कालानौर में ईंट सिंहासन पर राजाभिषेक 13 वर्ष 14 माह के समय, मतलब कि चौदह माह नहीं चार माह है, 13 वर्ष 4 माह का जब था तब उसको राज्याभिषेक करा दिया गया। इसका संरक्षक या वजीर कहते हैं तो बैरम खां, जिसको खाने खाना कहा जाता था। मेन इनके साथ ये था, बाद में इनकी लड़ाई भी हो जाएगा, हम आगे समझते हैं। उपाधि की बात करते हैं, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाही गाजी, ये दो उपाधि लिया था, बादशाही का उपाधि लिया था और गाजी का उपाधि लिया था। अकबर का शासनकाल को बैरम खां का संरक्षण कहा जाता है, क्योंकि बैरम खां का संरक्षण जो बैरम खान की देखरेख किया था 1556 से लेकर 1560 ईस्वी तक। उसके बाद महामनगा एक महिला थी, इसको ये, ये जब इनकी माँ की तरह इनके लालन पालन किया था तो महामनगा थी, इसको बोलते हैं पेटीकोट शासन या स्त्री शासन इसको बोलते हैं। और ये चला था 1560 से लेकर 1562 तक। अकबर जो है 1562 से लेकर 1605 तक अपने मन से शासन किया, मतलब कि अपने होश और हवास में शासन किया। कब से कब तक, 1562 से लेकर 1605 तक। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे बैरम खां का संरक्षक काल कब से कब, क्या क्या हानि है, बड़ा ध्यान से समझने की हम कोशिश करते हैं। यही आपका बैरम खां जी है, इनके दो मुच्छी है, है ना, या गजब गजब के देख रहे हैं ना बैरम खां बेचारा। या देखिए ये आपका बैरम खां, ये आपका ए, ये आपका ए, है ना, बैरम खां कितना सुंदर लग रहा है बकलुआ कहीं।
अब यहाँ बैरम खां सिया मितालंबी, जो कि 1556 से लेकर सोलह पंद्रह सौ साठ, इसे अकबर का संरक्षक रहा बैरम खां। वह बतखां का निवासी था, माफ करिएगा बदखां का निवासी था। उसे प्यार से खानी बाबा भी कहते थे, है ना, ज्ञानी बाबा नहीं खानी बाबा कहते थे। उपाधि क्या लिया था? तो खाना बाबा हुमायूं ने दिया था इसका उपाधि, खाने खाना इनका उपाधि दिया था अकबर। तो बैरम खां से कुछ इस बात की आपका याद रहा। अब यहाँ पे इसका प्रमुख कार्य क्या क्या था? तो पानीपत का दूसरा युद्ध में हेमू को हराया था। बाबर गद्दी पर बैठने से पहले जब अकबर की मृत्यु हुआ, अरे भाई साहब बाबर कहाँ दिमाग में, जब हुमायूं की मृत्यु हुआ, माफ करिएगा हुमायूं का जब मृत्यु हुआ तो अकबर गद्दी पर बैठ गया। और जैसे हुमायूं का मृत्यु हुआ तो गद्दी पर कौन बैठे? अकबर। लेकिन अकबर इतनी आसानी से गद्दी पर नहीं बैठे थे, उनको लड़ाई लड़ना पड़ा था। पानीपत का दूसरा लड़ाई पांच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में अकबर की तरफ से लड़ रहा था बैरम खां और हेमू, क्योंकि अकबर उस समय बहुत छोटा था, बहुत छोटा, लगभग तेरह साल की बच्चा था। हेमू के मध्य हुआ था यह लड़ाई, कहा पानीपत का दूसरा युद्ध। हेमू है ये भैया, हेमू को हेमचंद्र बोलते हैं। इसमें अलग बात है कि हेमू की हार हुई और बैरम खां यानी अकबर का जीत हुआ, तब जाकर आपका अकबर ने गद्दी पर बैठा था। तो पहले पानीपत की लड़ाई हुई, उसके बाद गद्दी पर बैठा। अब हेमू की कुछ कहानी समझते हैं। जौनपुर का शासक आदिल शाह सूरी का एक प्रधानमंत्री था, विक्रमादित्य की उपाधि लिया था और चौदहवां और अंतिम विक्रमादित्य की उपाधि लिया था आपका हेमू लिया था। delhi saltanat का प्रधान व अंतिम हिंदू यानी बनिया सम्राट था ये। इकतीस जनवरी पंद्रह सौ इकसठ में पाठान नामक स्थान पर मुबारक खान और बैरम खां को मार दिया। तो बैरम खां कौन मरा? तो पाठन खां। कब? पंद्रह सौ इकसठ में, क्योंकि यहां पे हो गया था बहस किसके किसके बीच? तो बैरम खां और अकबर के बीच। अकबर ने बैरम खां को अकबर ने बैरम खां के विधवा सलीमा बेटा बेगम के बेटे अब्दुल रहीम खान खाना को संरक्षक दिया था। ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे पेटीकोट की बात क्या है और पेटीकोट का शासन हम किसे कहते हैं? तो 1560 से लेकर पंद्रह तक के शासनकाल को पेटीकोट का शासन कहा गया। कब से कब दोस्तों? 1560 से लेकर पंद्रह तक अकबर धाय माय महामनगा के प्रभाव में रहा। धाय माँ मतलब इनकी लालन पालन के थे, धाय माँ इसको बोला गया। इसे पेटी पर्दा या पेटीकोट का शासन कहा गया। अकबर ने माहम अनगा के पुत्र आदम खां को मारा, जिसके वियोग में माहम अनगा की मृत्यु हो गया। तो इसका परिणाम यही हुआ कि पंद्रह सौ बासठ में अकबर हरम दल को स्वयं मुक्त किया। मतलब कि जो आपका अकबर के हरम दल से स्वयं किसने आपका पूर्णतः मुक्त किया गया पंद्रह कितना में? तो आप याद रखना है बासठ में। तो यह याद रखना हरमदल से की मुक्ति कब हुआ? पंद्रह सौ बासठ में, जब पेटीकोट शासन समाप्त हुआ था उसके जस्ट बाद हुआ था।
अब हम कुछ बात करते हैं अकबर का विस्तार नीति, किस प्रकार अकबर अपने साम्राज्य को बड़ा किया, अकबर ने अपने साम्राज्य को विस्तार किया। तो पहले उत्तर भारत की बात करते हैं और फिर आपको बात करते हैं दक्षिण भारत का, है ना, उत्तर भारत की और दक्षिण भारत की बात करते हैं। गाइस सबसे पहले 1565 में जब ये अकबर आया था तो कुछ इस प्रकार से, इस प्रकार से कुछ आपका भारत के एरिया था, है ना। mughal empire जब 1605 में इनकी मृत्यु होती है तो 1601 तक अकबर इतना सारा एरिया कब्जा कर लिया। अब यहाँ पे 1650 तक आपका मुगल का एम्पायर कुछ और बड़ा हो गया। 1707 तक पूरा एरिया भैया मुगल का हुआ। लेकिन जैसी आपका हुमायूं की मृत्यु हो गया, मुगल बेचारा इतना सुन में रह गया। यानी ये होता है पतन, इसको क्या कहते हैं पतन, मतलब स्टार्ट से, स्टार्ट से बढ़ा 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 पूरा बढ़ा, फिर एकदम गायब हो गया। तो इसको बोलते हैं हम लोग पतन हो जाना। अब समझते हैं एक एक पॉइंट करके आगे चल के। अब यहाँ पे उत्तर भारत का अभियान क्या क्या रहा अकबर के बीच, और अकबर ने कौन कौन से अभियान जो है उत्तर भारत में किया, क्या क्या फैक्ट बन सकते हैं। तो 1561 में क्या, 1561 की हम बात करते हैं तो मालवा अभियान किया था बाज बहादुर और आजम खां के बीच। बाज बहादुर आजम खां के बीच ये आपका। 1562 में आमेर अभियान किया भारमल के बीच। 1564 में गढ़ कंटका गोंडवाना के बीच रानी दुर्गावती वर्सेस आसफ खान के बीच हुआ था। 68 की बात करते हैं, 1500 में चित्तौड़ अभियान किया था राणा उदय सिंह और आपका अकबर के बीच की बात करते हैं। 1571-73 की बात करें गुजरात अभियान मुजफ्फर खान तीसरा और आपका अकबर के बीच हुआ था। 74-76 की बात करते हैं बिहार बंगाल में दाऊद खान अफगानी और मुनीम खान के बीच हुआ था। 76 में इनके हल्दी घाटी का युद्ध हुआ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था, 1576 में आपका हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 1576 में। राणा प्रताप वर्सेस अकबर का एक सेनापति थे मान सिंह और इनका एक सेनापति था आसफ खान के बीच। आगे बढ़ते हैं, दक्षिण भारत में अभियान का क्रम क्या क्या दोस्तों। सबसे पहले दक्षिण भारत में खान देश पर अभियान किया था। खान देश, खान देश जो है अली खां वहां का शासक था, 1591 में किया था और यह आपका मुगल सेनापति स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर लिया, मतलब अपने आप का ले जो कोई दिक्कत नहीं। दौलताबाद यहाँ का शासक चांद बीबी थे, बड़े फेमस रहे और पंद्रह सौ उनचालीस में मुरा, सॉरी, पंद्रह सौ निन्यानवे में, निन्यानवे में मुराद अब बुरहाम खान ए खान अब्दुल फजल इत्यादि इन लोग सब यहाँ पे थे। अहमदनगर बहादुर शाह और चांद बीबी के विरोध में किया था 1600 ईस्वी में। असीरगढ़ मीरन बहादुर 1601 में। अकबर, ये अकबर का अंतिम अभियान था। तो ये पूछ सकता है कि अकबर का अंतिम अभियान कौन थे, तो असीरगढ़ जो मीरन बहादुर के बीच था, ये अकबर का अंतिम अभियान था। आगे बढ़ते गए, अब यहाँ पे कुछ इसका प्रमुख काम जो है अकबर ने क्या किया, तो मालवा अभियान जब किया था ना, मालवा अभियान याद रखना, कौन अभियान, कौन अभियान दोस्तों, मालवा अभियान जब किया था 1561-62 में, मालवा का शासक बाज बहादुर बनाम आजम खां के मध्य हुआ था। मालवा के बाज बहादुर की पत्नी का नाम था रूपमती। रूपमती काला मांडू संगीत का केंद्र बना था, यानी कि दोनों जो थे आपके संगीत का बहुत बड़ा प्रेमी था और इस समय इन्होंने अभियान यहाँ पे किया था। आमेर या जयपुर की संधि, आमेर के शासक भारमल, जिसको हम लोग बिहारी मल, ने बिना युद्ध किए अकबर का अधीनता स्वीकार कर लिया और एक प्रथम राजपूत शासक थे। पुत्र हरखाबाई या जोधाबाई या मरियम उज जवानी का विवाह किससे हुआ? अकबर का। तो अकबर ने अपनी पहला विवाह पंद्रह सौ बासठ में यहाँ पे ये आपका इसी का जो राजपूत शासक था उसका भारमल की पुत्री से किया था, जिसका नाम था मरियम उज जमानी या जोधाबाई बोल सकते हैं, या आपका हरखाबाई की पुत्री थी, है ना, पुत्री हरखाबाई। भगवान दास की पुत्र मानसिंह को उच्च पद दिया। पंद्रह सौ बासठ में अकबर ने अजमेर स्थित दरगाह के दर्शन भी किया था। अगला बात करता है गोंडवाना या मंडला या गढ़कंडगा अभियान में क्या क्या काम किया। तो आपका गढ़कटंग राज का संस्थापक अमन दास संग्राम सिंह के पुत्र दलपत शाह के विवाह चंदेल शासक के किर, चंदेल शासक किरत सिंह के पुत्र दुर्गावती से करवा दिया और राजधानी आपका चौरागढ़ बनाया। फिर क्या वीर पुत्र वीर नारायण के संरक्षिका बनाए थे। इलाहाबाद की जो बात आती है, इलाहाबाद, इलाहाबाद के गवर्नर आफस खान ने आक्रमण किया। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन बन सकते हैं, बस ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट पर हम आगे बढ़ते हैं। और क्या किया भाई साहब, तो मेवाड़ और चित्तौड़, चित्तौड़ अभियान भी किया था। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जब बात करते हैं मेवाड़ या चित्तौड़ अभियान, राणा उदय सिंह बनाम अकबर के बीच हुआ था। राणा उदय सिंह के दो सेनायकों जयमल तथा फतेह सिंह के बहादुरी से लड़ाई लड़ी थी, जिसके सम्मान में अकबर ने मूर्ति बनाई आगरा में। अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर में बड़ी फेमस है। अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर में मेवाड़ का शासक राणा प्रताप तथा अकबर के जो सेनापति थे मानसिंह और आसफ खान के बीच लड़ाई हुई, इसे बोलते हैं हम लोग हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध के समय कुंभलगढ़ राणा प्रताप की राजधानी थी। राणा महाराणा प्रताप की मृत्यु उनतीस जनवरी उन्नीस पंद्रह सौ संतानवे में हो गया था, है ना। महाराणा मृत्यु उन्नीस जनवरी, माफ करिएगा, उन्नीस जनवरी पंद्रह सौ संतानवे में हो गया था। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद राणा प्रताप ने डूंगरपुर के निकट चावड़ में नई राजधानी बनाई थी। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक और हाथी का नाम था राम प्रसाद। ये बड़ी फेमस है। ये राम प्रसाद चौधरी हाथी था इनका, चौधरी नहीं माफ करिएगा, और चेतक जो इनका था आपका क्या था, घोड़ा था। अगला पॉइंट पर हम कुछ और बढ़ते हैं। एक गुजरात अभियान में क्या क्या किया था, तो मुजफ्फर खान तीसरा बनाम अकबर के बीच हुआ था। इसमें आपका कैम्बे गुजरात की पुर्तगालियों से मिला था और पहली बार समुद्र देखा था। अकबर ने पहली बार समुद्र देखा था और आपका पुर्तगालियों से मिलने का इन्होंने काम किया था। गुजरात अभियान के अभियान को इतिहास का रश्मि सर्वाधिक द्रुतगामी कहा। आगरा में फतेहपुर सीकरी और बुलंद बड़ी फेमस है। आगरा में फतेहपुर सीकरी और बुलंद दरवाजा का निर्माण कब हुआ था, तो पंद्रह सौ तिहत्तर में हुआ था। अहमदनगर अभियान, बीजापुर के शासक आदिल शाह प्रथम की विधवा विधवा चांद बीबी बनाम अकबर के हुआ था। यहाँ पे आपका मराठा से क्या गया, संघर्ष करना शुरू किया, तो अहमदनगर अभियान की बात हम यहाँ पे कर लिए। अब हम समझते हैं अकबर की नीति के बारे में, जो काफी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में यहाँ से ढेर सारा सवाल बन के आता है कि अकबर का नीतियां क्या है। मॉडरेट लेजिस्लेटिव पॉलिसी, सबसे पहले युद्ध बंदियों को दास बनाने की प्रथा पर रोक लगा दिया था। जो दास था ना, किसी को अपने कब्जा में करना दास प्रथा को बोलते हैं, तो एक ही लाइन याद रखना, दास प्रथा पर प्रतिबंध, बाकी माथा मत लगाना, दास प्रथा पर प्रतिबंध। तीर्थ यात्रा और जजिया कर को समाप्त किया चौसठ में, तीर्थ यात्रा और जजिया को क्या किया, समाप्त कर दिया। पचहत्तर में धार्मिक चर्चा है तो इबादत खाने फतेहपुर सिकरी का स्थापना करता है 1575 में। प्रारंभ में आपका सिर्फ इस्लाम था इन्होंने, पंद्रह अठहत्तर में सभी धर्म मान लिया था। प्रमुख संत जैनाचार्य हरि विजयसूर अकबर, अकबर के जो आपका जगत गुरु भी इन्होंने आपके कहा था इनको। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट बढ़ते हैं। पंद्रह सौ उनासी में मजहर की घोषणा किया था। तो मजहर घोषणा कब किया था दोस्तों, पंद्रह सौ उनासी में मजहर की घोषणा किया था। बिरासी में दीन ए इलाही धर्म का शुरुआत किया था। दीन ए इलाही सिक्का भी चलाया था, दीन ए इलाही संबंध चलाया था। तो याद रखना, दीन ए इलाही की शुरुआत, दीन ए इलाही, दीन ए इलाही सिक्का, दीन ए इलाही धर्म, दीन ए इलाही संबत, है ना। प्रधान पुरोहित इनका था आपका अकबर, है ना। अकबर जो था आपका प्रधान पुरोहित था दीन ए इलाही धर्म का। प्रथम व हिंद, अंतिम हिंदू जो आपका था इसमें बीरबल, और बीरबल का वास्तविक नाम है महेश दास। पंद्रह सौ तिरासी में ईसाई संवत का आरंभ हुआ और स्मिथ, स्मिथ ने इसे अकबर की मूर्खता कहा था। इस धर्म जो आपका चलाया था उस इतिहासकार स्मिथ जब इनके बारे में पढ़ा तो कहा कि अकबर की मूर्खता थी और अकबर को ऐसा नहीं करना चाहिए था। नेक्स्ट पॉइंट हम आगे बढ़ते हैं। अकबर का जब हम बात करते हैं प्रशासन का, कि अकबर ने अपनी प्रशासन में क्या-क्या काम किए थे, तो गाइस याद रखना है अकबर का प्रशासन के बारे में क्या-क्या अकबर का प्रशासन हुआ था। तो सबसे पहले प्रमुख सुल्तान की बात करते हैं, तो भाई साहब इनका हुमायूं जो आपका है ना, जो कुरान की बात किए थे अकबर से पहले की बात करते हैं। अकबर ने जनता का शासन किया, मतलब जनता के समय एक अपने आप को रखा। अब प्रमुख अधिकारी क्या थे, मेजर ऑफिसर के बारे में समझते, वकील ए मुतलक, इसको प्रधानमंत्री कहा गया। तो आपका याद रखना वकील ए मुतलक को क्या कहा गया, प्रधानमंत्री। यानी कि अकबर के समय जो सबसे हाई जो लेवल थे उसको वकील ए मुतलक कहा गया। दीवान ए वजीरात ए कुल, समझिएगा, दीवान ए वजीरात ए कुल बैरम खां की शक्ति को कम हेतु अकबर द्वारा ये बनाया गया था। उसके बाद दीवान ए दीवान या फिर वजीर या राजस्व या वित्त मंत्री, इसमें प्रमुख दीवान थे। ये बहुत फेमस है कि राजा टोडरमल अकबर के समय क्या थे, तो वित्त मंत्री था। ख्वाजा शाह मंसूर भी आपका वित्त मंत्री था। ये आपका अकबर के समय आपका ख्वाजा शाह मंसूर जो आपका था वो किस मंत्री था दोस्तों, तो याद रखना वित्त मंत्री था। नेक्स्ट पॉइंट पर आगे हम बढ़ते हैं।
मीर बख्शी की बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है मीर बख्शी। सैन्य विभाग में यही देख रेख करता मीर बख्शी। बरखत पत्र पर हस्ताक्षर के बाद सैन्य का वेतन देते थे। प्रांतों का वकिया वकिया निवस के संपर्क करते थे। अगला है मीर ए समा यानी घरेलू विभाग, तो लगान हीन भूमि जिस पर कोई टैक्स नहीं होता था उसको कहा गया मदर ए मास या इसको कहा गया सरीव गाल। उसके अगला पॉइंट धार्मिक विभाग में था, उसको बोलते थे आपका सद्र उस सुदूर, सद्र उस सुदूर जो आपका धार्मिक विभाग वाला काम देखते थे। नेक्स्ट पॉइंट हम समझते हैं, यहाँ पे अकबर बहुत लंबी टॉपिक है, इसे कुछ और बातें हम समझ सकते हैं अकबर से संबंधित। गाइस याद रखना है, आय का प्रमुख स्रोत था जो आपका भू राजस्व, माल जो आपका वाजिब था, जो आय का प्रमुख स्रोत की बात करते हैं, मेजर रिसोर्सेज ऑफ जो इनकम की बात करते हैं वो आपका भू राजस्व, जिसको हम लोग कह सकते हैं माल वाजिब। अकबर ने आपका जब्त प्रणाली का शुरुआत किया था। जब्त प्रणाली क्या था दोस्तों? भूमि मापने का इकाई, जिसमें क्या होता था कि पहले भूमि मापा जाता था, उसमें बहुत सारा गड़बड़ी था। इसके सुधार करने के लिए अकबर ने एक सिस्टम का शुरुआत किया। यह सिस्टम को बोलते हैं हम लोग जब्त प्रणाली। उसके बाद यहाँ पे दह सला या टोडर मली प्रणाली का व्यवस्था किया था अकबर ने, बड़ी फेमस रहा टोडर मली। द, दस दह या जो भी कहते हैं, साल के दौरान अलग अलग फसलों को उपजे और उनकी कीमत का हिसाब किताब जो रखते थे उसे कहा गया दस या दह कहा गया है। टैक्स की बात करते, रेवेन्यू की बात करते थे एक बटा तीन था इसका। मापन की बात करते थे इसमें इलाही गज की स्थापना हुआ था दक्षिण में मुर्शिद कुली खान के द्वारा, है ना, दक्षिण में मुर्शिद कुली खान के द्वारा इस प्रथा को देखा जाता, दक्षिण मतलब दक्षिण भारत में। अब हम बात करते हैं इसकी लैंड और इसकी आपकी भूमि के बारे में। सबसे पहले लैंड या भूमि से हम संबंधित दोस्तों, इसमें क्या हुआ था, लैंड या भूमि की बात करते हैं तो सबसे पहले आपका लैंड या भूमि की बात करते हैं तो पोलज, प्रत्येक वर्ष खेती की जाने वाली भूमि को हम पोलज कहते हैं। परत, एक वर्ष तक खेती ना के, जिसको लोग गांव में परती कहते हैं, परती। चाचर, दो तीन वर्ष खेती ना के जाने वाले वो चाचर बोलते हैं। बंजर, जो पांच साल से खेती नहीं की जा रहा है, है ना, जो प्रत्येक साल खेती हो रहा है पोलज बोलेंगे। एक वर्ष तक खेती ना किया गया तो परत बोलते हैं, दो तीन वर्ष से खेती ना किया गया तो चाचर बोलते हैं, और आपका पांच साल से खेती नहीं तो उसको बोलते हैं बंजर। विभिन्न प्रकार की अगर हम बात करते हैं, विभिन्न प्रकार के किसान था तो पाही कासल, ये दूसरे गांव में जाकर खेती करते थे। वैसे किसान जो दूसरे गांव में जाकर खेती करते थे उसे बोलते हैं पाही कासल। आज भी गांव में कहा गया है कि अगर ढेर दूर तक कोई जमीन है तो आप बोलते चल तो पहिया पर रे, है ना, बोले ना पहिया पर चल, तो अपने गाँव में जैसे बोलते हैं तो उसको बोलते हैं पाही कासल। खुद कासल, वे किसान जो उसी गांव की भूमि को, को खेती करते थे जहां के वे निवासी थे, अपने गांव के, यही गांव के लोग खेती कर रहे हैं, उसको बोलते खुद, खुद मतलब खुद अपने गांव में। मुजारे, खुद काश्त कृषक के भूमि किराए पर लेकर कृषि कार्य करते उसे बोलते थे आपका मुजारे। नेक्स्ट पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पे एक प्रथा बहुत फेमस रहा, ये सबसे लास्ट प्रथा और इंपॉर्टेंट है mughal empire में, है ना। सबसे बड़ा फेमस प्रथा है चंगी आपका, इसका नाम था मनसबदारी प्रथा। ये काफी इंपॉर्टेंट है और बीपीएससी कई बार छाप दिया प्रथा को, डायरेक्ट छापता है कि मनसबदारी प्रथा। वंशदारी प्रथा क्या है सर, है ना, मनसबदारी सिस्टम क्या है। इसका प्रेरण चंगेज खान से मिला है। कहां से मिला है? चंगेज खान। भारत में प्रारंभ किया था इसको अकबर ने। मनसब का मतलब होता है पद। क्या होता है? पद। विशेषता क्या है? दशमलवी प्रणाली पर आधारित। कौन भाई साहब? आपका डेसिमल सिस्टम पर ये आपका आधारित था। सुल्तान द्वारा मनसब की नियुक्ति करते थे। ये आपका मतलब कि जो भी यहाँ पे काम करते उसको बोले दशमलव प्रणाली पर आधारित था। सुल्तान द्वारा मनसब की नियुक्ति करते। मुगल सम्राट में मीर बख्शी जो है आपका सैन्य विभाग को देखते थे, जो कि मनसबों का सूची तैयार करना था, और दीवान जो था आपका वेतन व जागीर का आवंटन करते थे। नेक्स्ट पॉइंट पर चलिए, यहाँ पे कुछ बात और समझते दोस्तों। ये आपका मनसबदार क्या है, बड़ा बड़ा बढ़िया बढ़िया है। तो मनसबदार जो है आपका, मनसबदार जो है जाति पद है, जहां वेतन या ओहदा की बात करते हैं। सवार पद सैनिक का उत्तरा, उत्तरदायित्व था। अगर बात करते हैं मनसबदार का वेतन, तो नगद वेतन था, भू राजस्व था, नगद और भू राजस्व दोनों था, मतलब क्या भूमि दे सकते हैं भी और नगद दे सकते हैं। वंशानुगत नहीं था ये। चेहरा व दाग प्रणाली यहाँ पे था, चेहरा को दाग प्रणाली यहाँ पे था। मनसबदारों की संख्या बोलते हैं तो अकबर के समय अढ़ाई सौ था, जहांगीर के समय तीन सौ था, शाहजहां के समय छह सौ था, औरंगजेब के समय सात सौ था। और सबसे ज्यादा मनसबदार जो है आपका औरंगजेब में, और सर्वाधिक हिंदू और आपका यहाँ पे बेजागिरी था। परिवर्तन की बात करते हैं, जहांगीर ने दो अस्पा की बात किया, सी अस्पा की बात किया, जात में वृद्धि किए, वेतन में वृद्धि के लिए ये आपका प्रथा का शुरुआत किया था। शाहजहां की बात करते हैं दोस्तों, तो शाहजहां ने वेतन को माहवारी प्रणाली से दिया और सुविधाओं में क्या कर दिया इन्होंने, कमी किया। अगला पॉइंट से समझते हैं, अकबर के, के दरबार में नौ गो व्यक्ति रहा करते थे, उसे हम बोलते थे नवरत्न। क्या बोलते थे? नवरत्न। किसके दरबार में? तो अकबर के दरबार में। ये आपका देख रहे हैं, ये आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक नौ, बेचारा अकबर वही नौ रत्न है इसके। सबसे पहले बीरबल, बीरबल का वास्तविक नाम है महेश दास। क्या नाम है? महेश दास जो है बीरबल का वास्तविक। खूब आप अकबर बीरबल की कहानी सुनते होंगे, तो तीन तीन करके याद करेंगे तो आसानी से याद होगा। बीरबल फजल तानसेन, बीरबल अबुल तानसेन बोले इसे करके, बीरबल अबुल तानसेन, अब्दुल रहीम खाने खाना, मानसिंह टोडरमल। तो अब्दुल रहीम खाने खाना, मानसिंह टोडरमल, फैजी था, हकीम हुकाम था और आपका मुल्ला दो प्याजा था। क्या? मुल्ला दो प्याजा था। ये आपका इनके कितने रत्न हैं? नौ रत्न। तो पहले तीन को बोलना है, बीरबल अबुल तानसेन, अब्दुल रहीम, मानसिंह टोडरमल, फैजी हकीम हुकाम और आपका मुल्ला दो प्याजा। ये आपका इतनी बात आ गया। अब हम समझते हैं बीरबल से कुछ पॉइंट, बीरबल के बारे में, अब्दुल फजल के बारे में, तानसेन में डिटेल में समझते हैं। तो बीरबल का जन्म की बात करते हैं तो 1528 ईस्वी में कालपी के ब्राह्मण परिवार में इसका जन्म हुआ था। इसके बचपन का नाम महेशदास था, पढ़ा चुके हैं।
यूसुफजाइयों के विद्रोह को दबाने के दौरान बीरबल की हत्या हो गई थी। अबुल फजल की बात करते हैं तो सूफी शेख मुबारक के पुत्र थे, जिनका जन्म 1550 ईस्वी में हुआ था। अकबरनामा व आईने अकबरी नामक ग्रंथों की रचना किया था। तो अकबरनामा जो अकबर की बायोग्राफी है, इसे आईने अकबरी बोलते हैं। इसका, इसका जो रचना किया था ये आपका अबुल फजल के थे। ये बेचारा हुए आपको अबुल फजल, ये मोछी रखते थे ऐसे करके यहाँ टीका लगा देते इनको, है ना। पूरा एकदम सुंदर लग, देखे में झकास लग रहा है एकदम, पूरा गोर गोर चाचा हिले बकलोल कहेंगे। आगे बढ़िए, तानसेन की बात करते हैं दोस्तों, ये का-, काफी इंपॉर्टेंट है तानसेन है। <laughs> संगीत सम्राट तानसेन का जन्म 506 में हुआ था, है ना, आपका 1506 में हुआ था संगीत सम्राट तानसेन का जन्म। इसकी असली नाम था राम तनु पांडे। खूब बार पूछा गया है कि तानसेन का वास्तविक नाम, इनका फिगर भी एकदम देखना एकदम पूरा बजा रहा है एकदम, है ना, राम तनु पांडे। इसकी प्रमुख कृतियां मियाँ की टोड़ी, मियाँ का मल्हार, मियाँ की सारंग, दरबारी कन्हार इत्यादि था। तानसेन को संगीत का सम्राट, ये एग्जाम में इंपॉर्टेंट है कि संगीत का सम्राट किसे बोलेंगे, तो दोस्तों संगीत का सम्राट जो है वो आपको तानसेन को कहा जाता है। किसका सम्राट? संगीत का सम्राट किसे बोलते हैं? तो आपको तानसेन को बोलते हैं। अकबर ने इसे कंठा भरवानी विलास की उपाधि से सम्मानित किया था। नेक्स्ट पॉइंट समझते हैं कुछ और इनके। अब्दुल रहीम खान खाना, ये बैरम खां का पुत्र था। बैरम खां जानते ही जो आपका इनका संरक्षक काल का है। उन्हें तुर्की में लिखे बाबरनामा को फारसी में अनुवाद किया था। तो बाबरनामा जो बाबर अपनी बायोग्राफी खुद से लिखा है उसको तुजुक के बाबरी बोलते हैं, वो तुर्की भाषा में कहते हैं। एकरा साहेब ने आपका फारसी में अनुवाद किया। इन्हें खान एक खान खाना की उपाधि किससे सम्मानित किया गया था। मान सिंह ये आमेर का राजा भारमेल का पुत्र तथा भगवान का बेटा था। पुत्र मतलब भगवान का बेटा था। इन्होंने अकबर को साम्राज्य विस्तार में कई महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। राजा टोडरमल की बात करते थे, इनकी प्रसिद्ध का प्रमुख, प्रसिद्ध का प्रमुख कारण इसके लिए भूमि सुधार थे। दीवान अशरफ पद पर रखे उन्होंने भूमि का सुधार किया था। फैजी की बात करते हैं तो अबुल फजल के बड़े भाई थे फैजी। उन्हें उन्होंने महाभारत या श्री भगवत गीता की को अनुवाद कहाँ करवाया था? फारसी में कराया था। हकीम हुकाम अकबर के विश्वास पात्र मित्र थे हकीम हुकाम साहब। अब मुल्ला दो प्याजा जो है अपनी बुद्धिमानी तथा बुद्धिमानी तथा वाकपटुता के कारण इसे नवरत्न में शामिल किया गया था। अब हम समझते हैं अकबर के कुछ कालीन साहित्य के बारे में, क्या क्या अकबर ने, अकबर जो आपके क्या क्या इन्होंने लिटरेचर की कहानी किया था। इसकी राजकीय भाषा अगर कहा गया मुगल काल का तो फारसी होता है, आप सभी को पता है फारसी इनकी राजकीय भाषा। हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल इन्हीं के शासनकाल कहा गया, तो अकबर के शासनकाल को कहा जाता है हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल। राजकवि आपका फैजी थे। अबुल फजल अकबरनामा जो आपका इसी को अनुवाद किया था फारसी भाषा में। इसका अनुवाद विभाग का स्थापना, पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद करवाया। अबुल फजल ने अनवर ए सादत नाम तथा मौलाना हुसैन फैजू ने यार ए दानिश नाम से किया था। अब यहाँ पे हाजी इब्राहिम सरहिदी जो आपका अथर्ववेद की बात यहाँ पे करते हैं, मुल्ला साहू मोहम्मद राजतरंगिणी की बात करते हैं, अब्दुल रहीम खान खान तुजुक बाबरी की बात करते हैं, फैजी जो है लीलावती को फारसी में अनुवाद करवाया था। अगला पॉइंट समझ दोस्तों, फैजी ने न, नल देव मंत्री सूरदास द्वारा रचित तथा कथा को फारसी में अनुवाद करा, उनका नाम क्या रखा था उन्होंने, सहेली। इतनी इंपॉर्टेंट नहीं, ये थोड़ा सा फेमस है तुजुक बाबरी वाला। अगला पॉइंट समझते हैं, भगवत पुराण अनुवाद फारसी में टोडरमल। इसके समय जो भगवत पुराण जो भगवत गीता थे उसका अनुवाद कहाँ कराया, फारसी में करवाया। कौन भाई साहब, टोडरमल के द्वारा किया गया था। अब्दुल कादिर बदायूंनी ने सिंहासन बतीसी का अनुवाद करवाया था। अब इसका उपाधियां क्या क्या भाई साहब, समझिए ध्यान से, विभिन्न उपाधियां की बात करते हैं। भगवान दास को अमीर उमरा की उपाधि, बीरबल को कवि पीर, बहुत फेमस है कि कवि पीर किसको कहा जाता है, बीरबल को। नरहरि को महापात्र की उपाधि, आपका अब्दुल समद को आपका श्री कलम की उपाधि, मोहम्मद हुसैन को जड़ी कलम की उपाधि, तानसेन को कंठाभरण या आपका वाणी विलास की उपाधि इनको मिला था। अब्दुल फजल ने अमेरिका की खोज का जिक्र किया है, यानी अमेरिका खोज का जिक्र किसने किया, आपका अबुल फजल ने किया। अब यहाँ पे अकबर से जुड़े कुछ अदर फैक्ट के बारे में, अकबर ने आपका अदर फैक्ट क्या क्या है अकबर से संबंधित, बड़ा ध्यान समझिएगा अकबर के बारे में। तो अकबर के प्रसिद्ध चित्रकार थे अब्दुल अब्दुल समद, क्या नाम था इसका, अब्दुल समद, जो आपका अकबर के प्रसिद्ध चित्रकार थे। कलर दूसरा ले लीजिए, कलर दूसरा लीजिए। दसवंत एक वसावन जो अकबर के प्रमुख चित्रकार थे। कौन कौन दोस्तों, दसवंत एवं वसावन। अकबर के प्रसिद्ध चित्रकार के नाम आता है, क्या बोलना है, दसवंत और वसावन आता है। अकबर के शासनकाल के प्रमुख गायक तानसेन, बाज बहादुर, स्वामी हरिदा, हरिदास, बाबा रामदास एवं बैजू बावरा था। तो आज याद रखना यहाँ पे सारी बातों को ध्यान से। थोड़ी सी लेक्चर लंबा हो रही है क्योंकि पूरे के पूरे मुगल काल कंप्लीट करने की बात है, एग्जाम आपके नज़दीक आ चुका है, तो फटाफट रिवीजन सब लोग क्या करो ना, जो जो लोग वीडियो को वीडियो देख रहे हो, मतलब लाइव ना देख रहे हो, वो क्या करना कि अपना स्पीड को बढ़ाकर देखना है इसको। अकबर के समकालीन प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती था, बहुत फेमस है। अकबर के जो प्रसिद्ध सूफी संत जो क्या नाम था, शेख सलीम चिश्ती। अब यहाँ पे स्थापत्य कला के क्षेत्र में अकबर की महत्वपूर्ण कृतियाँ क्या क्या, दिल्ली में हुमायूं का मकबरा, आगरा में लाल, आगरा का लाल किला, फतेहपुर सीकरी में आपका शाही महल, दीवान खास, पंचमहल, बुलंद दरवाजा, जोधाबाई का महल, इबादत खाना, इलाहाबाद का किला और लाहौर का किला, ये सब कौन बनाए थे, तो याद रखना दोस्तों ये सब अकबर बनाया था।
कुछ पॉइंट और समझिएगा। सोलह सौ दो ईस्वी में सलीम जहांगीर के निर्देश पर दक्षिण से दक्षिण से आगरा की ओर आ रहे अबुल फजल को रास्ते में वीर सिंह बुंदेला नामक सरदार ने हत्या कर दिया था। ये आपका इंपॉर्टेंट उतनी नहीं है, फिर भी याद रखना है कि वीर सिंह बुंदेला नामक हत्या कर दिया था, है ना। ये आपका चार बाग बनाने का परंपरा अकबर के समय शुरू, ये काफी इंपॉर्टेंट है। चार बाग की जब बात करते हैं, किसने बनाया था आपका? अकबर ने बनाया था। अकबर नकारा या नगाड़ा नामक वाद्य यंत्र बजाता था, तो आपका नगाड़ा या नकारा नामक यंत्र कौन बनाया था? अकबर। अकबर की मृत्यु सोलह अक्टूबर सोलह सौ पाँच में इसे आगरा के निकट सिकंदरा में दफनाया गया। तो इसलिए अकबर का जो आपका आगरा के निकट कहाँ दफनाया गया दोस्तों? सिकंदरा में दफनाया। किसको? आपका अकबर का। ये आपका चार बाग है और ये उनकी जो आपका स्थिति है। आगे बात करते हैं, अगला पॉइंट समझते हैं। अकबर की मृत्यु हो चुका है तो जाहिर सी बात है इसका बेटा बनेगा अगला उत्तराधिकारी। इसका नाम है नसीरुद्दीन या नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर। कभी नूरुद्दीन फुरुद्दीन का टेंशन मत ले, जहांगीर याद रखिए, आपको आराम से याद रहेगा। सोलह सौ पाँच से लेकर सोलह सत्ताईस तक क्या नाम है इनका? जहांगीर नाम है। जहांगीर इनका बेटा था अकबर का। अब एक गद्दी पर क्योंकि मर गए तो गद्दी पर ही बैठेंगे। इनका जन्म हुआ था अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर में। अकबर इनका अकबर इनका बाप था, जोधाबाई इनका माय था। फतेहपुर सीकरी में पैदा हुआ था। बचपन का नाम था आपका सलीम। आ, सूफी संत से देखे होंगे ना, अकबर का जो एक प्रसिद्ध चिश्ती था सूफी संत, उसका भी नाम था सलीम चिश्ती, तो उन्हीं के नाम पर इनका शॉर्ट में नाम रख दिया सलीम, है ना। और आपका राजाभिषेक हुआ था चौबीस अक्टूबर सोलह सौ पाँच में। याद रखना अकबर जो सलीम को शेखू बाबा कहा जाता है। कौन बाबा? शेखू बाबा। इनकी जब मृत्यु की बात कर रहे हैं तो आपका सोलह सत्ताईस में अकबर की, इसका हुमायूं की मृत्यु होगा आगरा के, है ना। आगरा की बात, सॉरी हुमायूं जहांगीर है भाई साहब, जहांगीर की मृत्यु होगा। अब यहाँ किसकी बात करते हैं तो ये आपका सोलह सत्ताईस में जहांगीर की मृत्यु होगी आगरा में। इसका मकबरा है लाहौर के शाहदरा में, तो इसका मरा आगरा में और मकबरा लाहौर के शाहदरा में, तो याद रखना आगरा में मरा, शाहदरा में दफनाया गया इसको। अब हम बात करते हैं ये जो आपकी जहांगीर साहब है इसके प्रमुख विवाह, भाई साहब इन लोग के ना विवाह भी प्रमुख होते थे, मतलब एक दो गो ब्याह नहीं, बीस पच्चीस गो ब्याह करते थे बकलोलन सब। आइए समझते हैं इनका प्रमुख ब्याह क्या क्या, हमने ये को समझ नहीं रहा, ये बकलोल कहीं का दो तीन गो ब्याह करते थे, सिंटुआ नहीं है। <laughs> ये माफ करिएगा यार, सिंटू को मेरा पार्टनर है, <laughs> है ना। तो प्रमुख ब्याह क्या क्या थे, मेजर मैरिज। आमेर के राजा भगवान दास की पुत्री शाह बेगम पुत्र खुसरो से इनका ए, आपका शाह बेगम से इसकी ब्याह हुआ। मारवाड़ के राजा उदय सिंह की बेटी जगत गोसाई खुरम से, है ना, आपका इनका क्या हुआ, ब्याह हुआ। अब समझिएगा मतलब कि एकरा एकरा जो ब्याह हुआ, भगवान दास की पुत्री मानबाई और इधर जो आपका जहांगीरा है, तो जहांगीर और आपका मानबाई, जहांगीर कौन दोस्तों, मानबाई। जब ब्याह हुआ तो एक बेटा पैदा लेकर नाम था खुसरो, खुश रहो नहीं खुसरो। और अगर एक मारवाड़ के उदय सिंह के बेटी जगत गोसाई, और एकरा से बियाह हुआ एकरा जहांगीरवा के, तो जहांगीरवा तो बेटा का नाम खुर्रम। अब एक नाम था नूर जहां, एगो आप फंसेले थी नूर जहां के फंसेले था बकवाई। अब नूर जहां का पति था और नूर जहां बियाह कैले थी, फिर भी एकरा से फंस गई और एकरा से बियाह करे सोलह सौ ग्यारह में आ गई। कब भाई सोलह ग्यारह। इतने नहीं रे भाई साहब, एगो आप फंसेले था लेकिन एकरा बियाह ना कर पाया, ऐसे बेहद प्यार करता था, है ना। एक नाम था अनारकली। क्या नाम था दोस्तों? अनारकली। ऐसे पर गाना है डिस्को चली अनारकली, भोजपुरी में गजब गजब गाना लोग, हिंदी में डिस्को चली अनारकली। तो अनारकली की फसले था, एक नचनिया थी, एकरा से प्यार करता था कौन? जहांगीरवा। जहांगीरवा रंगीला था एकदम, पता है दूगो बियाह हो, दूगो सुंदर सुंदर मेहरारू हइयो है, तब एगो और औरतिया फंसा लगे। ओकर बाद एकरो से पेट न भरले तो ई अनारकली से फटा ले, फंसा लिया एकरा नियन, ई बगल नियन। अब अनारकली के फसले हइये थे। आ, अनारकली की जब हम बात करते हैं तो क्या होता है ना भाई साहब, अनारकली से ब्याह ना कर पाया था। जब ये जहांगीरवा मरे वाला था, एकदम मरने में मतलब कहते ना मरे घड़ी पानी पिला देते हैं, तो जब जहांगीर की, जब जहांगीर की क्या हुई थी, जहांगीर की म-, मृत्यु हो रहा था, तो जहांगीर ने कहा था कि ये हमरा अनारकली से मिलवा देना, हम अनारकली से भी आदमी बड़ी प्यार करते हैं। तो औरत करी है इस जगत गोसाई मान भाई, हूँ अनारकली चाहता अनारकली नूर जहाँ करा कि नूर नूर है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, इसका प्रमुख पुत्र है। अब इतना ब्याह करेगा तो बड़ा ढबनी होवे करेगा। तो प्रमुख बेटा खुसरो, इसे अर्जुन देव का समर्थन प्राप्त था, जो गुरु सिख गुरु थे। परवेज, ऐसे महावत खान का समर्थन मिला था, खुर्रम जहांगीर का समर्थन मिला था, और आपका सहरार नूर जहां का समर्थन मिला था। नूर जहां समझ गए ना, फंसेला था और अगला पॉइंट समझते हैं, कुछ बात समझते हैं नूर जहां से। अब हम पॉइंट समझते हैं किसे दोस्तों, नूर जहां से। अब यहाँ पे नूर जहां से क्या क्या हम पॉइंट समझ सकते हैं, तो ईरानी नवासी मिर्जा गुयास बेगम की पुत्री थी नूर जहां, वास्तविक नाम था मेहरू निसा। क्या पंद्रह चौरानवे में नूर जहां का विवाह अली कुल बेग से हुआ था। किससे हुआ था? अली कुल बेग से नूर जहां का विवाह था। लगाओ ना यार।
एकदम ढीठ लागे।
<laughs> आइए अब यहाँ पे ये आपका अली को जहांगीर ने एक शेर मारने के कारण अली कुली बेग को शेर अफगान की उपाधि प्रदान किया था। सर्वप्रथम जहांगीर नौरोज त्योहार अवसर पर मेहरुन्निसा देखा था। अब जहांगीर क्या किया कि नौरोज त्योहार पर गया था, और बताओ कि नौरोज त्योहार किसने शुरुआत किया था, बलबन ने, याद करवाए थे। और वहां पे देखा था मेहरुन्निसा का, और बेचारा मेहरुन्निसा देखा तो एक दिलवा एकदम गड़बड़ा गया, तो गाना गाया दिलवा ले गई मेहरुन्निसा वाली, है ना। अब यहाँ पे सोलह सौ ग्यारह में क्या कर लिया इन्होंने, विवाह कर लिया। जहांगीर ने नूर महल एवं नूर जहां की उपाधि दिया, कहा ये मेहरुन्निसा तोरा नूरों में एकदम जहां लगता है, तो ले नूर जहां लूट ले, बोल रहा है कहीं का। नूर जहां के सम्मान में जहांगीर चांदी का सिक्का चलाया, वाह वाह सिक्का चलाया, हमने के कुछ ये नहीं तो कहाँ सिक्का चलाएंगे, यहाँ एक रुपये देने के ये चांदी सिक्का चला दिया बगल कहेंगे। जहांगीर ने गियास बेग को शाही दीवान बनाया एवं इमादत उद दौला की उपाधि दी। इसका बाबूजी का नाम था। जहांगीर के शासनकाल में ईरानियों का उच्च पद प्रदान हुआ। नूर जहां का मा-, माता का नाम था असमत बेगम। यह गुलाब से, गुलाब के फूल से इत्र, मतलब इत्र समझते हैं ना, सेंट, सेंट जो खोजते हैं, सेंट मार के झमका के चलते हैं सब लोग, इस सेंट का खोज एकरे में किया था। और ही को जहांगीर थोड़ी फंसाया था, माँ बड़ा फेमस थी असमत बेगम। क्या नाम था दोस्तों? असमत बेगम। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे कुछ और पॉइंट समझते हैं। जहांगीर का चित्रकला को स्वर्ण काल कहते हैं। बहुत फेमस है कि आपके किसके चित्रकला को सोने का काल कहते हैं, तो जहांगीर के चित्रकला को स्वर्ण काल कहा जाता है। जहांगीर ने पहले मात्र ग्रंथ विष्णु का चित्रकारी होती थी, है ना, बहुत कम चित्रकार थे। आगरा में चित्र, चित्रशाला का निर्माण करवाया था, जिसका अध्यक्ष था आगा खान। हजमनामा का विषय चित्रकला है। प्रमुख चित्रकारी आग, आगा रज्जा, अब्दुल हसन, मोहम्मद नासिर, उस्ताद मंसूर, नादिर उल उस, अबुल हसन, आ, इसको बोलते हैं नादिर उज्मा, आपका विशन दास, मनोहर गोवर्धन इत्यादि थे। आपका ए वाला आपका जहांगीर का चित्रकला को क्या बोलते हैं दोस्तों? स्वर्ण काल बोलते हैं। अगला पॉइंट जहांगीर से कुछ पॉइंट और है। जहांगीर का लिटरेचर से क्या क्या कहानी बन सकती है, तो जहांगीर ने तुजुक के जहांगीरी जो अपनी आत्मकथा था, तुजुक के जहांगीरी और जहांगीरी नामक आत्मकथा जो जहांगीर लिखा था, लेकिन इसको पूरा जहांगीर नहीं कर पाया था, इसलिए इसको पूरा करने का श्रेय मोतिया बिंद खान जाता है। कौन खान को? मोतिया बिंद खान को। कौन भाषा था भाई? फारसी भाषा था। संस्कृत का कवि जगन्नाथ पंडित की उपाधि दिया। संस्कृत के जो कवि थे जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि दिया था। तो जहांगीरवा ने संस्कृत के कवि जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि देने का काम किया था। इतना सारा चित्रकला था, पहले कुछ थोड़ी ना फेसबुक व्हाट्सअप था, पहले ये सब चलता था। जहांगीर वास्तुकला की बात करते हैं तो आपका एमदत कला का मकबरा है ना, एतमदौला का मकबरा नूर जहां के पिता मिर्जा गलास बाग हेतु के लिए बनाया था। प्रथम मुगल कालीन इमारत जो पूर्ण रूप से सफेद संगमरमर से एकदम झलझला के उजल, ये छोड़ा कौन जना घूमे गया थे ना, फोटो खिंचा गया ये आपका यहाँ पे है, है ना। पितारा दुरा नामक जड़ाऊ काम किया था। जहांगीर का मकबरा शाहदरा लाहौर रावी नदी के पास है, जो आपके नूर जहां के द्वारा बनाया गया था। अशोक का प्रयाग स्तंभ जो आपका समुद्रगुप्त और आपका जहांगीर द्वारा। कुछ नोट में पॉइंट दोस्तों, गोविंद महल जो दतिया एमपी में है, राजवीर सिंह देव ने आपका सोलह सौ चौदह में इसको बनाया था। अगला पॉइंट समझिएगा। अब कुछ और है, जहांगीर को यूरोपीय यात्री से क्या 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 काम किया था। ऐसे इसको हम मध्यकालीन सॉरी आधुनिक काल में खूब बढ़िया पढ़ाएंगे दोस्तों। सबसे पहले जहांगीर और यूरोपीय यात्री के बीच में, तो जहांगीर के दरबार में प्रथम यूरोपीय यात्री आया था हॉकिंस, प्रथम अंग्रेज था ये। राजा जेम्स प्रथम का दूत बन गया था। जहांगीर ने इंग्लिश खान की उपाधि दिया था इसको। मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज यही था। थॉमस रो ये भी अंग्रेज था। फ्रांसिस्को पेलसट जो डच था, किताब लिखा है रिमांस्ट्रेटरी। विलियम फिंच और आपका एडवर्ड टेरी, ये आपका इन लोग सब यहाँ पे आए थे। अब हम बात करें दोस्तों अदर फैक्ट के बारे में, अन्य तथ्य के बारे में। अदर फैक्ट क्या है, जहांगीर को न्याय के जंजीर के लिए याद किया, बहुत फेमस है न्याय का जंजीर।
है ना। किसको बाबू? जहांगीर को। जहांगीर के न्याय का जंजीर कहने का मतलब यह हुआ कि जहांगीरवा था, जहांगीरवा वह क्या कहते हैं, घंटी बनाया था अपन भीतरा में। अब जकरा जखने प्रॉब्लम हो जखने के टिप देता और टिपता था डायरेक्ट उन्हें जहांगीर बना था। का हुआ जी? तो हमारा बकरी खो गया, हमार हमार चूहा लेके भाग गया, वो हमार मुर्गा खो गया, बकलोल कहेगा। तो न्याय का जंजीर के लिए फेमस था जहांगीर। एक सब और तीन पगला गया था। अब रात के बात है, कोई आ गया कि हमारा मुर्गा खो गया, तो ये सब दिक्कत थोड़ी करेगा। जंजीर सोने की बनी थी। आगरा किले को शाहबुर्ज एवं यमुना तट के तीर्थ पत्थर के खदमे इसमें लगाए गए थे, खंबे लगाए गए थे। जहांगीर के सबसे बड़े पुत्र खुसरो सोलह छह ईस्वी में पिता के, मतलब ये बेटवा जो खुसरोवा था वो बप्पे के खिलाफ हो गया और खुसरो और जहांगीर की सेना के बीच लड़ाई हो गया। इसको बोलते हैं जलंधर के निकट भेरावल नामक मैदान में। खुसरो की सहायता देने के लिए जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवा दिया। जबकि यह गुरु के पांचवें गुरु जो अर्जुन देव था, सिखों के पांचवें गुरु, वह खुसरो को सहायता गलत दृष्टि से नहीं किया था, सही दृष्टि से किया था। लेकिन जहांगीर को लगा कि हमारा बेटा के बहका रहा है तो इसलिए मार दिया। तो क्वेश्चन आता है कि कौन सा गुरु को, पांचवें गुरु को मारवा दिया जहांगीर, तो पांचवें गुरु का नाम क्या? गुरु अर्जुन देव। अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर के विरुद्ध सफलता खुश होकर जहांगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि देने का काम किया था। अगला पॉइंट समझिए दोस्तों। अब यहाँ पे तो अब इनकी अब खत्म हो गया वो वाले जहांगीर वाले, अभी इनका पुत्र आया था शाहजहां। क्या नाम था इसका? शाहजहां, जो कि 1627 से लेकर संतावन तक रहे थे। याद रखना ट्रिक भाजसा, क्या याद रखना दोस्तों? भाजसा याद रखना है। बाबर, हुमायूं, औरंगज़ेब, माफ करिएगा, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर और आपका शाहजहां। अब दो और बच गया, शाहजहां और आपका औरंगज़ेब बच गया। इसका जन्म, जहांगीर का जो जन्म हुआ था, अरे भाई जहांगीर का नहीं, शाहजहां का जन्म जो हुआ था पंद्रह सौ बानवे में। बाबूजी जहांगीरवा था, मैया उदय सिंह के बेटी, उदय सिंह इतना कुछ बोलेंगे, जगत गोसाई था। स्थान लाहौर में जन्म हुआ था, नाम खुर्रम, इसका वास्तविक नाम था जहांगीर का, इसका शाहजहां का खुर्रम। पत्नी का नाम, ये वो कम ब्याह नहीं किया, चलिए कम ब्याह किया, एक ही को ब्याह किया ना, कहानी बड़ा गजब का है, एक ही को ब्याह किया लेकिन बड़ा बड़ा घटना वाला काम किया है ना। पत्नी जो इनकी वाइफ थी, इनका नाम था एक आपका अंजुमंद बानो बेगम, अंजुमंद बानो बेगम इनकी औरतिया का नाम था। 1613 ईस्वी के आसपास इसका ब्याह हो गया था, क्या करना शाहजहां के। अब जैसी उनकी पत्नी का ब्याह हुआ, कितना भाई, 1613 ईस्वी में, और इतना अंजुमंद बानो बेगम इतना सुंदर थी, इतना सुंदर थी कि अपन पत्नी का, अरे तू अंजुमंद बानो बेगम थोड़ी ना है, तू तो मुमताज है, का है। अब मुमताज की उपाधि दे दिया, मलिक ए जामिनी की उपाधि दे दिया।
अब बेचारी टपक गई 1631 में और इसी के याद में बनाया ताजमहल। अब देखो कैसे ये टपकती है और कैसे ताजमहल बनता है, आगे बढ़ते हैं। अब जब हम बात करते हैं दोस्तों इनके राजाभिषेक पर कुछ समझ लेते हैं, उसके बाद हम पूरा की पूरा कहानी हम बताएंगे। राजाभिषेक समझ लेते हैं। 1628 में इसका राजाभिषेक आगरा में हुआ था। राजधानी आगरा में और दिल्ली दोनों बनाया था। 28 में आगरा और दिल्ली में आपका 38। कौन? शाहजहां। यमुना के किनारे, यमुना नदी किनारे साहबजादा बांध बनाया था। पुरानी दिल्ली की स्थापना इन्होंने किया था। मृत्यु हुआ था 22 जनवरी 1666 में। कहाँ मृत्यु हुआ था? आगरा में। शाहजहां का वास्तुकला को स्वर्ण काल कहते हैं। भैया जहांगीर के चित्रकला को स्वर्ण काल कहते हैं और शाहजहां के वास्तुकला के स्वर्ण काल कहते हैं। इन्होंने क्या क्या काम किया सर? तो भाई साहब इन्होंने क्या किया कि दिल्ली में लाल किला का निर्माण किया, ताजमहल बनाया अपना औरतिया के याद में, मयूर सिंहासन, मोती मस्जिद, शीश महल लाहौर में, दीवान ए आम या दीवान ए खास। ये दीवान ए आम दीवान खास समझते हैं, एक वो अड्डा बनाया था बैठने का, ये रजवा गया। और दीवान ए खास जिसमें में पूरा एसी उसी सब लगल था वो जमाना का, पूरा बैठने के लिए एकदम पूरा गद्दा सब था, यहाँ पे खास लोग बैठते थे आके। और दीवान ए आम, आम जनता चौकी लगा दिया, टोटल कुर्सी रख दिया, बोतल रख दिया, <laughs> बोले दीवान ए खास। ये कौन आपका? शाहजहां है। तो अब एक एक करके सारी बात समझते हैं। ये ताजमहल का कहानी क्या क्या, ताजमहल की कहानी क्या है। ऐसी ताजमहल नहीं बन गया। लड़की सब बोलती कि हमारे लिए शाहजहां ने अपनी पत्नी के लिए ताजमहल बना दिया। अरे बकलोलिया, तो समझो पहले कि ताजमहल का मामला क्या है। 1612-13 में, 12 ही इंपॉर्टेंट ज्यादा है, 12-13 में आपका इनका विवाह हो गया शाहजहां का, मुमताज अंजुमंद मुमताज बानो बेगम। तो कहा तू ये इतना लंबा नाम के ले, तब तो नाम मुमताज रख दे ले, मुमताज महल। अब शाहजहां पत्नी पवित्रता थी, मतलब एक ही औरत से फ-, और दूसरे से कोई ना फसल थे, लेकिन बड़ा खतरनाक काम कर। इतना सुंदर थी मुमताज कि भैया 1612 में ब्याह हुआ, अब बेचारी 1631 में मर गई। अब जो भाई कई साल रहलो होत तो 8 साल हेने रहलो और 11 साल, 8 प्लस 11 19 साल, और 19 साल में धड़ धड़ा के 14 गो बेटा बेटी पैदा कर दिलकै, एकदम दाएं दाएं एकदम लगा फैक्ट्री खुलल है। कितना संतान? 14 संतान, जरा में 7 गो जन्मला के बाद टपक गेले और 7 गो बचले। अब च-, 19 साल में तो 14 गो पैदा कर दीजिएगा तो गड़बड़ा जाएगा नहीं गड़बड़ा जाएगा। अब ये मुमताज की मशीन गड़बड़ा गई, यानी कि इनकी मृत्यु हो गई 1631 में। अब जैसे मृत्यु हुआ तब गया इस शाहजहां पगला और कहा कि हमरा वह चाहिए, तो मरला कहाँ से आएगा, राजा रहिए ताजे रहिए, मर गया मर गया मर गया, वो कहाँ से आएगा। अभी मान ही नहीं रहा तो पूरा दाढ़ी उड़ी बना के एकदम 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 पूरा याद में एकदम खोल रहती रात दिन, ये हम एकदम प्यार हो गया, मतलब मरला के बाद प्यार हो गया, ऐसे लग रहा कि कोई छोड़ के चल गया एकरा, वो एकदम पूरा एकदम खूब प्यार करता भी था, धाए धाए बुतरू इसको नहीं पता करना चाहिए था, डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए था इसको। अब पैदा किया धाए धाए चौदहवा बेटा में टपक गया, बेचारी मर गई, कितना ही वो लोड सहेगी। अब जैसे इनकी मृत्यु हुआ तो यह पगला शाहजहां, और पगला गया भाई साहेब। तब कहा कि भैया हम तो पागल हो गए, सब लोग इसको समझाए कि ये आप होश संभालिए, संभाल ही रहा था। तब कहा कुछ बड़ा करो, और तब एक याद में ताजमहल बना दिया। शाहजहां के, सॉरी शाहजहां मुमताज के याद में क्या बना, ताजमहल। मरला के पहले कुछ नहीं बना, मरला के बाद बना। तो अगर तो, तोर वाली तोरा कहता कि देख तो शाहजहां प्यार में ताजमहल बना दिया, तो तोरा साफ साफ बोलने अगर तू मर न मर, तू मर जो हम बना देबो, का दिक्कत है हमें, मर तो न, ई मरले तो न बनेले है, तू मर हम बना देबो, मरला बाद के देखता छोड़ो उतने तो, तो, तो इतिहास बनता बकलोल कहेगा। अब यहाँ पे अभी ये कितना इंपॉर्टेंट, बेगम मुमताज महल की याद में वाह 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 ताजमहल बना, आगरा उत्तर प्रदेश। स्थापत्यकार की बात करते अहमद लाहौरी, इनका मेन इंजीनियर साहब थे, नहीं अहमद लाहौरी मिस्त्री था, और इंजीनियर जो रूपरेखा तैयार किया था उस्ताद ईसा। भारतीय ईरानी व मध्य एशिया का कला का मिश्रण था, मतलब भारत का ईरान का मध्य एशिया पूरा एकदम मिक्सचर करके कितना सुंदर लग रहा है ये ताजमहल हुआ ताजमहल। अब इसका का तो हाथ भी काट दिया था, हमको उतना पता नहीं सकता, अहमद लाहौरी का हाथ काट दिया था। हुमायूं के मकबरा को ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। अब यहाँ पे हुमायूं का मकबरा जो उसको ताजमहल पूर्ववर्ती माना जाता है, बस याद रखना। तो इस प्रकार से ताजमहल का कुछ कहानी रहा। ताजमहल में जितना भी बना हुआ भैया सब राजस्थान के एकदम बढ़िया प्योर संगमरमर लगा हुआ है। अब एक है मयूर सिंहासन, मुख्य कलाकार बेबादल खान थे। पितरा दुरा जड़ाऊ कला कुछ होगा है ना, पितरा दुरा जड़ाऊ कला जो था उसी से इन्होंने मयूर सिंहासन बना, देख, देख सकते हैं इमेज में यूनानी देवताओं ऑफिसर्स का चित्रण यहाँ पे किया गया है। तो ये आपको मयूर सिंहासन समझ में आ गया। अगला पॉइंट समझ दोस्तों, लाल किला का क्या क्या राज है। तो लाल किला कहाँ है, दिल्ली में। दरवाजे पश्चिमी लाहौरी की ओर, लाहौर की ओर, दक्षिणी, दक्षिण में दिल्ली आपका, मतलब इसके दक्षिण में दिल्ली लाल किला दिल्ली में। दीवान आम यहीं पे था और दीवान खास यहीं पर, दीवान आम और दीवान खास यहीं पर बनाया था। जनता बैठक आम, बढ़िया बढ़िया आदमी खास। मयूर सिंहासन को तख्त ए हाउस बोलते थे। ये पिता पितरा दुरा शैली पर आधारित था। यहीं पे आपको कोहिनूर हीरा लगा हुआ था। मुख्य बादल रखा, मुख्य बादल खां था। यूनानी देवता ऑफिसर्स थे। औरंगज़ेब ने मोती मस्जिद का भी निर्माण करवाने का काम किया था। कौन आपका? औरंगज़ेब। यहाँ पे कुछ लिखा हो दोस्तों, आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण पुत्री जहां आरा के नाम पर उन्होंने किया था। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और यहाँ से याद रखना, औरंगज़ेब ने किसकी बात किया था? तो औरंगज़ेब ने मोती मस्जिद का निर्माण, इस शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण नहीं करवाया था, औरंगज़ेब ने मोती मस्जिद का निर्माण किया था। आगे पढ़ेंगे, अगला पॉइंट समझिएगा। शाहजहां का साहित्य क्या था? शाहजहां लिटरेचर के बारे में समझते हैं। तो इसका राजकवि था कलीम, जो आपकी फारसी में थे, है ना। राजकवि कौन दोस्तों आपका, जो आपका कलीम थे, जो आपके फारसी में थे। अन्य की अदर की बात करते हैं तो वंशीधर मिश्र वह आपका हरिनारायण मिश्र, संस्कृत आपका सूरदास व चिंतामणि जो आपके थे। दिल्ली कॉलेज का निर्माण किया था इन्होंने, है ना, दिल्ली कॉलेज का। यहाँ पे सरस्वती की उपाधि, जो आपका कविंद्राचार्य थे उनको सरस्वती की उपाधि और तीर्थ यात्रा का आपकी तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया था। संस्कृत आचार्य जगन्नाथ की बात करते हैं तो इनको महाकवि राय की उपाधि मिला था। सबसे प्रमुख योगदान था पुत्र दारा शिकोह का, इनका पुत्र था जो उनका नाम था दारा शिकोह। नेक्स्ट पॉइंट आपको समझते हैं, कुछ दारा शिकोह से समझ के आपको परिचय समझते हैं। तो आपका शाहजहां का सबसे बड़ा पुत्र, यानी सबसे योग्य पुत्र था दारा शिकोह। अरबी, फारसी व संस्कृत विद्वान था। कादरी उपनाम से कविता लिखे थे इन्होंने। और आपका गुरु मल्लाह साहेब, ये आपका कादरी सिलसिला की बात किया था। उपाधि की बात करते हैं लेनपुल, इसको लेनपुल ने इसे लघु अकबर कहा है। और आपका शाह बुलंद इकबाल जो आपका शाहजहां के द्वारा इसकी बात कही गई थी। अगला पॉइंट समझते हैं, दारा शिकोह की कुछ साहित्य, यहाँ से कभी कोई क्वेश्चन पूछता है। दारा शिकोह की कुछ साहित्य की हम बात करें दोस्तों कि दारा साहित्य के आपका क्या क्या साहित्य हो सकते हैं, तो फारसी अनुवाद, रामायण, भगवत गीता, योग विष्ट, है ना, ये आपका इनका साहित्य में था। योग विष्ट, उपनिषद ए अकबर, इनका बातें यहाँ पे आप याद रखना। इसको हम अगला पॉइंट समझिएगा, अन्य बात क्या है तो सफीनात अल औलिया, इनके अन्य कुछ फैक्ट है। और आपका मजमूल बहरून मूल रचना। अब यहाँ पे मृत्यु जो है आपका सोलह सौ उनसठ में औरंगज़ेब द्वारा इसे फांसी की दे दिया गया था। किस द्वारा? आपका औरंगज़ेब द्वारा दारा शिकोह का मृत्यु कर दिया गया था। अगला पॉइंट समझते हैं, शाहजहां की चित्रकला की हम बात करते हैं तो आपका शाहजहां पेंटिंग एंड म्यूजिक, है ना, पेंटिंग एंड म्यूजिक किसकी बात करते हैं? शाहजहां। प्रमुख चित्रकार थे मोहम्मद फकीर व मीर हासिम। प्रमुख संगीतकार थे लाल खां या गुण समंदर की उपाधि दिया था। अदर फैक्ट की बात करते हैं तो शाह बुलंद इकबाल के रूप में दारा शिकोह को माना जाता है। शाहजहां ने आसफ खां को वजीर पद एवं महावत खान को खान ए खान की उपाधि दिया था। अगला पॉइंट समझिएगा दोस्तों यहाँ पे और क्या हो सकते हैं, इसने नूर जहां को दो लाख रुपए प्रति वर्ष पेंशन देकर लाहौर जाने दिया। सोलह सौ पैंतालीस में क्या हो गया था, आपका मृत्यु हो गया था। शाहजहां सोलह सौ बत्तीस में अहमदनगर में मुगल साम्राज्य को क्या किया था, मिला लिया था। तो अहमदनगर को मुगल साम्राज्य कब? सोलह सौ बत्तीस में। अब इनके कुछ उत्तराधिकारी के युद्ध की बात हम करते हैं। इनका जो उत्तराधिकारी की लड़ाई क्या क्या है इनके बारे में हम बात करते हैं। उत्तराधिकारी के युद्ध सितंबर सोलह सौ सत्तावन में शाहजहां के गंभीर रूप से बीमार पड़ने के कारण इनकी मृत्यु हो गया। मृत्यु का अफवाह फैलने के कारण पुत्रों के बीच में प्रॉब्लम हो गया। मतलब कि यहाँ भैया शाहजहां मरा नहीं था, बेटा अपने से लड़ गया था।
उस समय शुजा बंगाल, मुराद गुजरात और औरंगज़ेब दक्कन में था। बहादुरगढ़ की लड़ाई आपका सोलह सौ अंठावन में शाह सुजा उसका बेटा था और पराजित होकर बंगाल चला गया था। धर्मट की लड़ाई अप्रैल सोलह सौ अंठावन में जसवंत सिंह की पराजय एवं औरंगज़ेब की विजय की बात है। सामूगढ़ की लड़ाई मई सोलह सौ अंठावन में दारा की पराजय और औरंगज़ेब की विजय की बात कही गई। खजवा की लड़ाई जिसमें थोड़ा सोलह सौ उनसठ में आपका शाह शुजा की पराजित होकर अरकाना पहाड़ी की ओर चला गया और यहाँ पे अरकानी की हत्या कर दिया। देवराय की लड़ाई मई सोलह सौ उनसठ में हुआ था, दारा की पराजय और औरंगज़ेब की यहाँ पे विजय हो गए थे। अब यहाँ पे सारी बात समझने के बाद हम अब पढ़ने वाले हैं, सभी को आपका गृह युद्ध होने के बाद एक ही युद्ध चलेगा, आपका जो अगला शासक बनेगा उसका नाम है आलमगीर औरंगज़ेब। सोलह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक आपका आलमगीर औरंगज़ेब की बात यहाँ पे चलेंगे। सोलह सौ अंठावन से कहाँ दोस्तों सत्रह, और ये सबसे अंतिम ताकतवर है और ये आपको लास्ट करेंगे हम यहाँ पे, ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं कुछ है, है ना। ये अपनी भाइयों का इसका गृह युद्ध चल रहा था, अपने भाई लड़ रहे थे, क्योंकि आप देख पा रहे हो शाहजहां का चौदह चौदह को बेटा हुआ तो लड़बे नहीं करेगा अपने जी। <laughs> इसमें से आपका औरंगज़ेब मेन है, सबको मार काट के औरंगज़ेब ही बना था और औरंगज़ेब अगला शासक बना था। औरंगज़ेब जहाँ तक शाहजहां को भी लपड़ाया था हल्का फुल्का, है ना, और शाहजहां को बंदी बना के रख दिया था बुढ़ारी में और कहा था देख ताजमहल के सामने तू बैठ, है ना, ताजमहल सामने इसको बंदी बना दिया गया था। अब कुछ पॉइंट और समझते हैं। तो औरंगज़ेब लास्ट दोस्तों, अब बन रही सभी लोग, सोलह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक आपका क्या है, औरंगज़ेब है। मुगल साम्राज्य का छठ, छठवां और अंतिम प्रभावी बादशाह थे, उसका नाम था औरंगज़ेब, जिनका जन्म 24 अक्टूबर सोलह सौ अट्ठारह में देहात गुजरात में हुआ था। इनका पिता का नाम शाहजहां, इनके चार बेटा हुआ थे, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगज़ेब और आपका मुराद। यानी कि ये आपके चार, जो शाहजहां का चार बेटा चौदह को था, इसमें सात को टपक गया था, इसमें सात को बचा था, जिसमें चार को बेटो बच गया था और चार को बेटियां बच गया था। तो बबनन सब गो, चार गो, बबनिया सब तीन गो, है ना, बबनी तीन गो थी, खूब हल्ला कर रही है अभी यहाँ पर हम बगलवा में। आइए दोस्तों, चार पुत्र कौन कौन, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगज़ेब और मुराद, ये यही काबिल बना, बाकी सब तो ढमड़ा गया नहीं है। तीन गो बेटी थी, जहारा, प्रथम नारी, ये सब बेटियां थी, एक बेटे, यही सब बकल बकल नाम इसका रहेगा बेटियां का। अब इनका पत्नी की बात है, यहाँ पे सब हंस रहा है भाई साहब, अरे पढ़ाओ तो कम से कम, अरे हवा चल रहा है, वो थोड़ी को ढुकढुका रहा है, बोले थोड़ा शांत करने के लिए ना। अब यहाँ पे इनकी पत्नी की बात करते हैं तो राबिया बेगम, नाम बोले क्या है, राबिया बेगम, दिलराज बानो बेगम। राबिया बेगम क्या भाव, इनके दिलराज बानो बेगम जो इनकी पत्नी थी।
आइए, इनकी पत्नी जो है, वाइफ जो है, राबिया बेगम या दिलराज बानो बेगम। राबिया बेगम और क्या है, दिलराज बानो बेगम की बात है यहाँ पे। ये आपकी इनकी पत्नी थी। मकबरा का हम बात करते हैं तो औरंगाबाद में बीबी का मकबरा, सुनिएगा ध्यान से दोस्तों, इन्होंने आपका बीबी का मकबरा बनाया था औरंगाबाद में। औरंगाबाद ही महाराष्ट्र, ये बिहार और औरंगाबाद नहीं बात कर रहे हैं हम लोग। तो ये बीबी का मकबरा कहाँ है आपका? महाराष्ट्र में। किसका मकबरा? बीबी का मकबरा। तो अब यहाँ पे बीबी के मकबरा आपका महाराष्ट्र में। अब यहाँ चीज़ों को ध्यान से समझते हैं दोस्तों। ये आपका कहाँ है? औरंगाबाद में। ये आपका बीबी का मकबरा जो है इसको कहा जाता है ताजमहल का दूसरा रूप। अब यहाँ पे औरंगज़ेब की मैडम थी, औरंगज़ेब की मैडम का नाम है दुर्रानी। अब दुर्रानी ने कहा औरंगजेबुआ से क्या जी, तो बाबूजी हलथू तो अपन मैया के याद में कितना बड़ी मकबरा बनल तू, तू बना मकबरा हमारा खातिर छोड़ के भाग जीबो। बेचारा ये कोशिश करेगा यो ओकर ना ओकरा खातिर एगो मकबरा बनाए, बीबी का मकबरा, और कहा कि एकदम ताजमहल से सुंदर बनना चाहिए, और ताजमहल से एकदम बकलोल टाइप के बन गया। तो इसलिए कहा जाता है ताजमहल का डुप्लीकेट बीबी का मकबरा, ताजमहल का बदसूरत बीबी का मकबरा कहाँ है? महाराष्ट्र के औरंगाबाद में। शिक्षक इनका क्या क्या था? मीर मोहम्मद हकीम था, और सुन्नी धर्म जो इसको दिया था जिंदा पीर था। उत्तराधिकारी लड़ाई यहाँ भी हुआ था, है ना, यहाँ भी उत्तराधिकारी लड़ाई हुआ था। उत्तर उत्तराधिकारी युद्ध के बाद राज्याभिषेक की बात करते हैं तो दो बार हुआ था, जुलाई सोलह सौ अंठावन में आगरा में और सोलह सौ उनहत्तर में दिल्ली देवराई युद्ध के बाद आपका यहाँ पे उत्तराधिकारी लड़ाई हुआ था। सो कितना में आपका उनसठ में आपका दिल्ली में आपका देवराई युद्ध के बाद। तो यहाँ भी आपस में लोग लड़े, ऐसा बात नहीं कि लोग आपस में यहाँ नहीं लड़े, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब उत्तराधिकारी युद्ध की बात हम अगर हम करते हैं तो यहाँ पे बहादुरगढ़ की लड़ाई, धर्मट की लड़ाई, सामूगढ़ की लड़ाई, खजवा की लड़ाई और देवराई की लड़ाई, ये सारी लड़ाई हम वहाँ पे आपको पढ़ा चुके थे। फिर से एक बार रिकॉल कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। बहादुर लड़ाई सोलह सौ अंठावन में शाह शुजा पराजित हुआ था और बंगाल चला गया था। धर्म लड़ाई सोलह सौ अंठावन में और यहाँ पे जसवंत सिंह पराजय हुआ था और औरंगज़ेब के बीच हुआ था। सामूगढ़ लड़ाई सोलह सौ अंठावन में दारा की पराजय और औरंगज़ेब की विजय हुआ था। खजवा की लड़ाई सोलह सौ उनसठ में शाह शुजा पराजित होकर अराकान पहाड़ी की ओर चला गया था और अराकानियों की उसकी हत्या कर दिया गया था। देवराई लड़ाई सोलह सौ उनसठ में आपका दारा की पराजय और औरंगज़ेब की क्या हुआ, आपका विजय हुआ। इतनी बात आपको याद रखना। अब हम समझते हैं औरंगज़ेब की धार्मिक नीति के बारे में, कुछ यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकता है। तो गाइस याद रखना है, सुन्नी मुस्लिम और शरीयत की आस्था में जिंदा पीर को कहा गया है। तो सुन्नी मुस्लिम और शरीयत की आस्था में से क्या कहा, जिंदा पीर, जिंदा पीर कहा। रूढ़िवादी विचार की बात करते हैं तो अकबर की धार्मिक सहिष्णुता की नीति को विपरीत की बात की गई। अनेक फरमान जारी किए जिन्हें जवाबित द्वारा संकलित किया गया है। सिक्कों पर कलमा लिखवाना बंद कर दिया गया है। नौरोज, गायन, झरोखा दर्शन और जन्मदिन पर तोलने की प्रथा यहाँ पे क्या कर दिया दोस्तों, बंद कर दिया गया। हालांकि इस समय बीना वादन करता था इन्होंने। भारतीय शास्त्रीय शास्त्रीय संगीत का सर्वाधिक फारसी पुस्तकें इसी काल में लिखी गई है, तो ये आपको औरंगज़ेब काल में आपको लिखी गई है। कुछ और फैक्ट यहाँ पे, सोलह सौ उनासी में जजिया कर को पुनः आरंभ किया और सत्रह सौ ग्यारह में जजिया कर पूरी तरह किया गया, सबका समाप्त हो गया। तो जजिया कर पूरी तरह समाप्त किया वो सत्रह सौ ग्यारह ईस्वी में, और यहाँ पे सोलह सौ उनासी में जजिया को क्या गया पुनः आरंभ किया था। औरंगज़ेब की सर्वाधिक हिंदू अधिकारी नियुक्त किया। औरंगज़ेब ने सबसे ज्यादा अपने अधिकारी किसको रखा था, आपको हिंदू रखा था। सोमनाथ गुजरात, विश्वनाथ बनारस और जहांगीर के काल में वीरसिंह द्वारा निर्मित केशव राय मंदिर मथुरा में इसका निर्माण हुआ था औरंगज़ेब को भारत में। अब यहाँ समझते हैं दाउल हर्ब काफिरे का देश या दाउल इस्लाम, इस्लाम का देश बना जाता, मतलब कि यह औरंगज़ेब चाहता था कि संपूर्ण भारत जो है इस्लाम का देश बन जाए। अगला पॉइंट समझते हैं क्या क्या फैक्ट बन सकते हैं। औरंगज़ेब की मृत्यु हुआ था बीस फरवरी सत्रह सौ सात में, जिसे खुलदाबाद है ना, क्या दोस्तों खुलदाबाद कहा था, खुलदाबाद में हुआ था। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे जाकर अगर बात करते हैं खुलदाबाद में हुआ था, जो अब रोजा कहलाता है, और इसे वहां दफनाया गया था। औरंगज़ेब के समय सूबों की संख्या बीस, सूबा मतलब प्रांत, जैसे कि अभी मोदी के समय अट्ठाईस राज्य है ना, उसे सूबा प्रांत है। फ्रांसीसी यात्री फ्रांकोइस वर्नियर औरंगज़ेब के चिकित्सक थे। औरंगज़ेब का पुत्र अकबर ने दुर्गादास के बहकावे में आकर अपने पितर का पिता का खिलाफ क्या किया था, विद्रोह किया था। इस्लाम नहीं स्वीकार करने के कारण सिख को नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगज़ेब किया था, याद रखना है। पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव की हत्या किसने किया था बताओ। अब यहाँ पे और नौवें गुरु का हत्या आपका तेग बहादुर ने। कमेंट में लिखो भैया कि अभी तुरंत पढ़ाएं कि पांचवें गुरु का हत्या किसने किया था, तो नौवें गुरु को याद रखना है तेग बहादुर था और इसका हत्या औरंगज़ेब ने करवा दिया था। नेक्स्ट पॉइंट समझिए दोस्तों, अगला पॉइंट क्या क्या बन सकते हैं। अगला पॉइंट अब यहाँ पे कुछ भी नहीं है, उत्तराधिकारी एक दो पॉइंट और यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे जयसिंह एवं शिवाजी के बीच पुराने संधि हुआ था बाईस जून सत्रह सौ पैंसठ में, याद रखना। मई सोलह सौ छियासठ को आगरा के किले के दीवान आम में औरंगज़ेब के समक्ष शिवाजी उपस्थित हुए। वहां शिवाजी को कैद कर लिया, थोड़ा छोड़ा कर उसको, वहां से वो क्या कर लिया, कैद कर लिया गया और जयपुर भवन में रखा गया था। सोलह सौ पचासी की जब हम बात करते हैं, बीजापुर एवं सोलह सौ सतासी गोलकुंडा को औरंगज़ेब के मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। मदना एवं अकना नामक ब्राह्मणों का संबंध गोलकुंडा के शासक अबुल हसन से था। ये आपका पूरे के पूरे मेडवल इंडिया का जो सॉरी मेन पार्ट था वो आपका खत्म हो गया है। और अगला है, इसी में पढ़ने कहीं भी पढ़ सकते हैं, मॉडर्न इंडिया वहाँ शुरुआत हो जाती है उत्तरवर्ती मुगल शासन। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको उत्तरवर्ती मुगल शासक की हम बात करते हैं, क्योंकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है उत्तरवर्ती मुगल शासक के बारे में, है ना, तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको हम पढ़ा देंगे। चलते दोस्तों, आपको मिलते हैं फिर से। आपको अगर आपको क्लास अच्छा लगा होगा, थोड़ा बड़ा क्लास हो गया, लेकिन पूरे के पूरे मुगल काल का जो छह राजा था, इंपॉर्टेंट था मुगल काल, वही पढ़ना है, वो आपको खत्म हो गया और यहीं पे मिडल इंडिया का भी समाप्ति हो जाती है। बाकी कुछ और पॉइंट हमें पढ़ना है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर पहले बार तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना। थोड़ी लंबी क्लास होगी, थक गए हम भी दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय प्रतिज्ञा परिवार।